प्रिमी संग विवहारा चाया, फिर कुछ समय बाद स्वधेश लॉट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादीश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लत्पत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन स्टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीयस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटीयस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीयस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे ह सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉंट्राक किया तो सीमा ने कहा कि हा कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले ल लोगों से कॉंट्राक किया था सीमा ने ATS पूछतास में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथी एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच के दोरान फराटेदार पढ़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रहे थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूछताच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए हैं सूत्रों के हमाले स इसने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा पूछाच की गई दरसल उस पूछाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एससे बिसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अल लोगों के संपर्क में थी जो की दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब यह कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछाच के दोरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटारोगेशन किया जा सके और जाना जासे कि आखिरकार की सिलसले में सीमा इंसे लगात की दा रही है जी ठीक है जी तेंद में हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी जुड़ गया उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलास कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही है और जो इंटर्वियू उसने मीडिय को दिये है वो भी पुलिस ने देखे हैं वो भी सिरी विस सिर शिवा को दिखाया गई सीवानिकी जहां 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 पुलिस संद्देश रहा है। पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस के जाज का देरा है और बढ़ रहा है और आगे भी पूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए एक और चोखाने वाली बात यह है कि TV9 भारत वर्ष के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा फराटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का रियाक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना यह का है सीमा ने? पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या क कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है। वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ 5 वी तक ही वो पड़ीवी है! पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है। सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा? पुछ पुछ शाप लाते हैं कि फिल्मों में सुने हो जाल करेंगे इसका लगता अंगर की बोला हमें जेल नी थी ना सब्सक्राइब करें तो इसमें कुछ सवाल जो उठ रहे हैं तो जैसे हाथ में निशान किसीद के है तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंगलिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काजमान्ड माली शादी में जो ये कोई तो बजरा है क्या प्रास के आदार पर आजको भारती नागरिक साभी जाएगे मिल्ज़की है ये ज़िस हो तो ये ये बहुँ हो चादी को कोई प्रूफ है अपके बास पाकिस्तानने सें आपको घ्सथापिस कर दिया लिल्किस्तान विर्ट कर दियू तरह cheता है आप्स भारत सें हो ना मैं भारत ने कभूल कर रहा है ना पाविष्ना कभूल कर रहा है आप पर यदि एक साधी का ऐस कोई पोटो होगा अलागी पुले से जाच एजनसी कल काटमांडू जाहीं इस मंदर ने आपकी साधी हुई है क्या वहाँ फूटू अगरा किजे से जिन पंडीजी ने साधी की ती कराई थी वो हैं वो पंडीजी कह देंगे कि हाँ हमने इंकी साधी कराई यह बताईए कह देंगे वो पंडीजी पर देखे पार्सानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खिलाफ दर्ज एफ आई आर की कौपी है 4 जुलाई को दर्ज की गई थी फाई आर हर्याना के वल्लबगर से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो फाई आर की कौपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉड़ा पुलिस की 13 पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए है कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताज में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से ही आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मुबाइल की हालत क्या थी एक ठूटा हुआ मुबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया मुबाइल फोन की भी जाच की जा रही है जिसमें से एक मुबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो कैसेट भी मिले है सीमा के पास से सीमा एदर के पास से और इन सभी चीजों की जाच इस वक चल रही है वही चार जन्म प्रमाण पत्र, क्योंकि चार बच्चे हैं सीमा के, चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं, एक परिवार रेजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है, अभी भी ATS लगातार पूछताज कर रही है, सीमा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है। साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई है। सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभू पूरा में ये FIR दर्ज है। जि सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में। हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया। FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है। पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है। सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉडा का रहने वाला है। सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया। सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं। कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास। ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दरज किया था उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बेयान दिया उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फ़ला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके लावा सपंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे हो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बेयान दर्ज किये हो तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जहांच एटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ़ आई आर की तो एफ़ आयर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताई कि इससे पहले भी कि 10 मार्च को इसी साल वो यह हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचीन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजां से सीधा काटमआन्डू पहुंची और काटमान्डू से वैन के जरीये सीधा पोक्रा आई थी और साधिदी पोक्रा के अंदर बाकायदा उस सवाल है उसे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में प्लानिंग चार बच्छों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता ज़ा रहा है हमारे साथ नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजंसी कल काटमांडू जाहीं इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजे थे जिन पंडी जी ने साधी की ती कराई थी वो हैं वो पंडी जी कह देंगे का हमने इंकी साधी करा ये बताईए के देंगे पंडी जी पलाई है में एवरोफार में आपकै आपकिस्थर थी दू करोभष करते हैं जी वती जी इन पंडी जीकाह थी प्राब आपका था ये आपके जुटे करने झादी के जिसनल देगे में extension तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाय नहीं है बॉठ भाई ने बलके गुलाम हेदर का एक सौतेला भाई है पुलस आई ती और अपने कहा था तो तभी देखिया मैंने क्या कहा था हुआ पुलस अधर करें नहीं ज़्यार दिया पूलिज से बच्चे बच्चे की साथ नहीं ह tut बच्चे को हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और आप सचन को जोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्ता वेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वे विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संडे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर कि सीमा एक पाकिस्तानी एजंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखे बात कीज़े तो ATS की जाच का जारा है इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का जारा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पाँचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कहीं न कहीं संदे और बड़ा उसके अलावा उसके पास जो डॉकुमेंट्स मिले वो संदे के एक बड़ी वज़ा है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांची पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहाँ पर पहुंची तो कही न कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जाँच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा वो वाटसेप चाट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे ने सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के हुआ है सीमा को ले करके पहाने से अजे को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लत्पत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेरफेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पास्पोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेर तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसी को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसी को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आयी है जीतेंदर को बेखें सीमा एदर से कल्बी आट जिनके पूछा चुई आज बात भी पूछा जो से चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोईडा के अंदर जो एटियस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाव जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूछाच की जारी है जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास एक नाम से एक पतेपल हो लिए कि जनम तित्थी की कैसे मौझूद है तो उस पर सीमा का जवाब यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वो उसकी तित्थी निकल चुकी थी तो उसके बात जो उसने रिन्यू कराया था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बतायी है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर्फाइल को सर्च किया गया है जिके जिकन दियारी कि अभी ATS की जो पूछता चोरी उसमें और चोकाने वाले खुलासे हो सकते हैं सीमा हैदर को ले करके मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहाँ भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उतरप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लॉट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लतपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इंटेलिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला पॉन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए UPATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UPATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्छारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे है सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुलास है अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलास हुए है वो हम आपको बता रहे हैं एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बहुत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल करना पातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फर्राटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहद चौकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरते है जितेंद्र क्या-क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिल्ली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एससे इसका अच्छा था साथ ही उसने पूछताच की दरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो कि दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब ये कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछताच के दरान पता की जा रही है और उस डिटेल जो और साथ ही जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौजूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की दा रही है जी चीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा में हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आट गेंट तक पूछताच होई तो आज भी लगाता है सीमा से पूछताच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुम्रा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरादवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही है और जो इंटर्व वो कप से सचिन के परिवारवालों के समपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की ती क्या उसNG को किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वो कुछ होड़ नाम बताती है फिर कुछ होड़ नाम बताती है तो यहीं कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चल जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़िवी है पांच सबचने चालेशता अपर नियुक भूलाव। इसमें तू सवाज ओठ रहे ना वो यह रहे ता तो यह कुछ निशान के सीत के हैं। तो सुना आपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए अब शक्राइब वाली सादी कोई प्रूफ है आपके बाद सादी कोई प्रूफ है आपके पास ये जिस पहले है जब तरो इसकी नागरिटा यहां है यह उसकी पत्री है ये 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 य कुष्प है कोई कावज्द, पोटो दागी पुलिस जांच एजएन्सी कल काटमाणु जाएंगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या आप फोटो अगरा खिजे थे जिन पंडी जी ने साधी कराई थे वो हैं और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला पुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दाइरे में और क्या क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ट भी मिले हैं मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडि सीवा के चार बर्ट सर्टिफिकेट भी मिले हैं एक परिवार रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी सीवा के पास से मिला है अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है सीवा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कॉपी में हर्याना के वलब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जाँ चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आई आर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी दस मार्च को इसी साल वो हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बकाइदा उसने मुलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोट करे थी चार बच्छों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता ज़ा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बार भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलेस जाच एजन्सी कल काटमांडू जाहीं ही इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजे से जिन पंडी जी ने साधी की ती कराई थी वो है वो पंडी जी कह देंगे कि हाँ हमने इंकी साधी कराई बताईए पंडी जी कराईए तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सौतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने कहा था तो जब ही देखिया लेने क्या कहा था हूंगा पुलिस तो बच्चे तो अपने आए था ना बच्चे तो पहले रापके लिए आई थी ना आइ तो बच्चे जसा हमाड़ों हूंगा, लॊपस गी ना प्रफ जिए आई अगरे तो इम्हे तो जब ही अरअकेर ज्सक्षान क्या हूंगा हूंगा हुलिस जब हेगरों exaggeration मैं को डवा क्रेकित सिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को जोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है तीवी नाइन के पास लगातार सीमा से जूड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वें जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वे विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर कि सीमा एक पाकिस्तानी, एजन्ट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा आए एटीएस का? सीमा जिस तरीके से सवालों के गुल मौल जबाब दे रहे हैं? दिखिए बात किजए तो ATS की जाच का जारा एस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का जारा भी बढ़ता चला जारा है क्योंकि जिस तरह से सीवा ने पहले कहा था कि वो पाँचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कही ना कही संदेह और बड़ा उसके अलावा उसके पास जो डॉकुमेंट्स मिले वो संदेह के एक बड़ी वज़ा है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांचवी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहाँ पर पहुँची तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया यार फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जाँच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाच पहुंच चुकी है और लगातार पुलिस जो है इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर चुक्ता लेकिन जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डिलीट किया गया है आपने बताया कि कई ऐसी जो जानकारिया है वो वाटसेप चैट स के मताबिक सीमा ने अपने मॉबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब से पूछा गया तो कोई साफ जवाब सी मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहारा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखे सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुक्ता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आयी है सीमा एदर से कल भी आड़ जिनके पूश्ताच जो ही आज पूश्ताच चल रही है इस वक्ष्टर 58 नोडा के अंदर जो एटीयस का दफ्तर है वहांपर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाव जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्टाश की जारी है दरसल ये पूश्टाश सीमा के आइडन्टिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे हैं उसके इर्दगिर्ग है और जो सीमा ने अब तक कागजात कुलिक के सामने पेशिया चाहे है वो उसका अपना पाकितानी आइडन्टिटी कारड हो इसके अलाव जो उसके पासपोर्ट है दो उन सबको लेकर उसे सवाल जाब किये जारे हैं दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास एक नाम से एक पते पर लोले की जरम तिति की कैसे मौजूद है तो उस पर सीमा का जवाब यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वो उसक इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल को दिया था। उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है साथ इसको फॉरेंसिक्टी के बाद भी आरे कि अभी ATS की जो पूछताच हो रही है उसमें और चौकाने वाले खुलासे हो सकते हैं सीमा हैदर को मुरादाबाद में भी एक caminho अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी connection सीमा पार प्रेम प्रसंग का नजर आरा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहारा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वह महिला पॉन थी ब्रेकिंग न्यूज गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीस की पूश्ताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटीस की पूश्ताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीस की टीम पूश्ताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूश्ताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी-एटीस की पूश्ताच में ये बड़ी बात सामने आई है यूपी-एटीस पूश्ताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूश्ताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटीस ने सवाल इस बारे में पूशा तो और एटीस की पूश्ताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्चारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चौकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरत है जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है कि सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक एटीएस ने पूश्टाच की आज फिर उनसे पूश्टाच की जा रही है कल जो पूश्टाच की गई दरसल उस पूश्टाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसके फराटेदार तरीके से पढ़े और एसेंट भी उसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं रहा था कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी तो उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आच क्रोस चेक किया जा रहा है उसके बयान फिर से दर्च किय लिए जासा कि और जाना जासे कि आखिरकार कि सिलचले में सीमा इन से लगातर संपर्ख में थी इसके अखिक एक बार फोन फिर सिमाश के पूच्टाच के दार्या विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया है उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे हुए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी किसी गुप्तिस्थान पर और पुलिस को लग रहा है की कही ना कही सीमा गुमराह करने कोशिश्च कर रही को कि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुए दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले कुछ और बात कर रहे ती और अब कुछ और बात करती हुए कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस के जाज का देरा है और बढ़ रहा है और आगे भी फूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जेते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेएगा आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा हम रहे नहीं हाई हम तो छालिश्टान के हो गहाई हम पर दूस्स तो को सब्सेन्म कि और वत हैी किसे हाथ में निशान के सीज़ के हैं? तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए एक बास है काजमान्डू वाली सादी कोई फोटो बज़ेरा है क्या किसा उसी के आदार पर आजकू भारती नागर्शी अब ही जाएगा इस फोटो भी हो तो आपके पास हाती है ... इसकी नागरिटा यहा है, यह उसकी पतरी है यह पास्ति पत्र काँ रही है लेकरू नागरिटा नहीं थी पास्तित नागरिटा है पाकिस्तान मैं आच के और विस्थातित हैرت पत सीमा चल थीधा ही आप भारतो जी नागशी हो पर है जुआ को पर यदि एक साधी का एक कोई पोटो है कोई कुछ पोटो लागी पुलेश जाच एजन्सी कल काट मांडू जाहीं इस मंदर में आपसी साधी हुई है क्या मुआ फोटो अगरा किजे से जिन पंडीजी ने साधी कराई थी वो हैं और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला पुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की अलत किया थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहाए भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने, इसी वज़े से सीमा शक के दारे में और क्या-क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट, सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले है, मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक mobile phone टूटा हुआ मिला था, data deleted था, दो वीडियो भी, दो वीडियो cassette भी मिले है, सीमा के पास से, सीमा एदर के पास से, और इन सभी चीजों की जाच इस वक्त चल रही है, वहीं, चार जन्म प्रमाण पत्र, क्योंकि चार बच्चे हैं, सीमा के चार birth certificate भी मिले है एक परिवार registration certificate भी सीमा के पास से मिला है, अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है, सीमा से कई इसे सवाल है, जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है, साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई हैं, सबसे पहल विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है, और IPC की धारा 120B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है, इस FIR की कॉपी में, हर्याणा के वलब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर, और उसके बाद ही सीमा मीडिया के साम FIR में सीमा हैदर, सचिन और नेतरपाल का जिक्र है, पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है, सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया, जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है, सीमा ने PUBG गेम के जरिए सचिन के संप कि साधा है, हमारे दोस अयोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए, उनका रुक करेंगे, जितेंदर के पास चलते हैं, जितेंदर आपने सुना, सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंग्लिश बोलना सीख लिया, सीमा ये भी कहती है कि काटमांड में नेपाल में हमने शादी तो की, लेकिन शादी किस पंडित ने कराई, उसके बारे में मालूम नहीं, कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास, ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी, शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे, जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दरज किया तो उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी, उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दिय, उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी, इसके पुलिस का शक जो है, वो सीमा के ओपर गहराया है, और यहीं वज़ाए कि अब जहांच एटियस को सौपी गई है, इसके अलावा अगर बात करें इस F.I.R. की तो F.I.R. में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी, दस मा पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचिन से, और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मैं के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो ग्रेटर नोड़ा तक पोँची है, तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिर कार इंदुसतान नहीं पोंची थी, तो यह वो तमाम सवाल है उस से पूछे जारे है उनके जवाब, क्या अखिर कार मार्च महीने में हिंदुसतान लानी की प्लानिंग चार बच्चों के लेकर पाकिस्तान से सीमा पहँच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जबाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान मे आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस इस्टिंग का हिस्सा पुले जाच एजनसी कल काट मांडू जाहीं इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या हाँ फूट वगरा किजे थे जिन पंडिजी ने साधी कीपि कराई की वो हैं वो पंडिजी कह देंगे कि हां हमने इनकी साधी करा ही पताइए कह देंगे वो पंडिजी आपको आपक ट्रिया तो करहा है, वां। खीचर है, अध़न्य स्थर्याइम संयत्त घान सबस्क्राइ। थी करें लिजका हैं संवर हुट अभी yerde करना है। कम धोगज होल् introducing अभनेक्षा चाहती है। भी सिरिया चीजल्स submission कुर सेहती? तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का आ है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया ग इनकार किया कि नहीं कोई भाई नीया बलके गुलाम हैदर का एक सौतेला भाई है फुलीस आई थी और आपने कहा था तो जबी देखिया ने क्या कहा था उनकर पुलीस पर पुलीस को भी रिचत आए था ना बच्च्छ तो पहले राव अके लिए थी एक भी तो बच्चे कहा हुए है वोथ। आपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जूड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी हैं जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ प्यरे सज्योगी विवेक भी जुड़े वें जो कि ATS दफ्तर के बार से हमारे साथ जुड़े वें कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है? तो ये शहां किसा लगाता जो है जो पहुंच चुकी है? और लगातार पुलिस जो है इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर नेकिन जितेंदर जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डेलीट किया गया है आपने बताया कि कई ऐसी जो जानकारिया है वो वाटसेप चैट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जोड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके जो बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावब कुछ अन्या लोगों से भी उसे ने चैट की हु क्या उस चैट के बाद सीमा के उपर संदे जादा गहराया है लेकि जो सूपर हमारे बतार करके मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहाँ भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का धज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेसबुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अज़े के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अज़े को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लट्पत अज़े का फोटो मुरादाबाद में उनके परेजिनों को भेजा परिजनों का कैनाए कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मा ने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी TV9 भारतवर्श पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के आईसाई ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटेश की पूस्टाच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोमेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पिता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुख्ता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी पूस्ताच में क्या कुश निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुकता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है इस वक्तिर एक्टावन नोडा के अंदर जो एटीयस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाओ जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी चे लगातार पूश्टाच की जा रही है दरसल ये पूश्टाच सीमा के आइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दिगिर्ग है और जो सीमा ने अब तक कागजात पुलिप के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकितानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जा रहे हैं दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए जो तो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर सीमा ने बताया कि उस रास्ते से वो उसी बस के अंदर बैठ कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस बस की पैचान करने की कोशिश नी जा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल की इसको दिया था यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उतर प्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लोट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को बेजा परिजनों का कैनाए कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मा ने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए UPATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UPATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे है सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूशताच में जो बड़े खुलासे अभी तक हुए जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट समझ दे देते है सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉनटाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूतरों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉनटाक किया था सीमा ने ATS पूश्ताज में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथी एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पड़ी है ये बेहर चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए है सूतरों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरत है जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बातें सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एससे बिसका अच्छा था संपर्क में थी जो कि दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब यह कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछताच के दोरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जाना जासे कि आखिरकार की सिलसले में सीमा इंसे लगातार संपर्क में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़ कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल जो पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की जा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफतर से विवेक हमारे से योगी भी जुड़ गया है उनका भी रुक करते हैं बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आट गेंटे तक पूस्ताच हुई तो आज भी लगाता है सीमा से पूस्ताच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कही सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में दवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही ती और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही है और जो इंटर्वियू उसने मीडिय को दिये हैं वो भी पुलिस ने देखे हैं वो भी सीमा को दिखाई गई हैं तो यानि कि इसमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वह कुछ योट नाम बताती है तो यहीं नहीं नहीं सतरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ है जिसके चलते मारी स्फेस्टव सकती है में बोली सीमा फर्राटे से अंग्रेजी बोलने पर सी Hammacim%. जैम में सीखा उंग्रेजी बोलना रहा है है तो आप सोचीं किया कोई पांज दिन लिंग्रेजी बोलना सीख जाता है वह वैसा व्यक्ति सीमा 24 पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा कि अधिए अधिए चालिश्तान के हो गए हम पर तुम पर तुम पर तुम पर तुम पर तुम आपको सवाल जो उठाए है ता वो यह जैसे हाट में इस निशान किसीद के है अधिए बोलने इस बारे में क्या में आपको सीमा का जवाब गो गयरिए कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 कि स्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बाद जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए कराई काई मंडवाली सादी मिश्या कोई सोटो बजयरा है क्या चिता उसकी के आदार पर आपको भारत की नाजोबी सादी का कोई कोई प्रूफ है आपके पास ये इसकी नागरिक्ता यहां है ये उसकी पत्री है ये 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 पापित विस्थाफित पापता है ये विस्थाफित नागरिक्ता नहीं है पाकिस्तान ने आपको विस्थाफित कर दिया निखान दी रहा, इस समय आफ फिलाल जिस्था पाचाहता हैं, आप बहरत सी नागरे को निगी हो ना मेजी भारत के विए कभूल कोईगी, ना मेजी भारत में कभूल कर रहा है ना कापिछना कभूल कर देखे आप पर यदि एक साधी का एक कोई पोटो है कोई पुरूफ है कोई कावज कोई पोटो दाकि पुलिस जाच एजन्सी कल काटमानु जाएंगी इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महाँ फोटो अगरा किजे से जिन पंडीजी में साधी कराई थी वो है पंडीजी कह देंगे कि हमने इसाधी कराई बताईए कि पंडीजी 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 पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की 13 पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला पुलिस को 4 मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मॉबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मॉबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहां ये भी जा रहा है कि फोन से जो data था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दाइरे में और क्या क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन टूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडि एक परिवार रजिस्ट्रेशन सर्टिफेट हैं। अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है। सीवा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है। साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई हैं। सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR धर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत। विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कौपी में। हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया। F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंग्लिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं, कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी, शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखें, जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया तो उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी, उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दिये, उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी, इसके बाद ही पुलिस का शक जो है, वो सीमा के ओपर गहराया है, और यहीं वज़ाए कि जहांच एटियस को सौपी गई है, इसके अलाव अगर बात करें इस F.I.R. की तो F.I.R. में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी, दस मार्च को इसी साल वो हिंदु नेपल आई थी, और नेपल में सचीन ते उसकी मुलाकात हुई थी, उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुँची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी, और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुला हिंदुस्तान नहीं पोची थी तो यह वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिंदुस्तान लानी की प्लानिंग चार बच्छों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब द आई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टेंग का हिस्सा कि पुलिस जाच एजन्सी कल काटमांडू जाएंगी इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो वगरा किजे थे जिन पंडिजी ने साधी कीपी कराई थी वो हैं है वो पंडिजी कह देंगे कि हां हमने इंक कि एवश् charging की है؟ 를 एक भी ने सतुकुत है सुने हो दो जाइदा में भी रुख स् कधिए मैं है बाट अधे जिक़ाई रही तो प्ते दो आज बेन में गयाता है दो ओनाभ साधिकां जए निर्ट में गाश के अधे में अगरा था जो था जाए जए तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का आ है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है पुलिस आइठी और आपने कहा था तो जबी देगिया लेने क्या कहा था हुए पुलिस के लिए बच्चे दवके ताथ मी आये था ना बट्चे बच्चे किसा है तो जब आपके लिए आई ती कि अगए। वाई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं, अलग हो सकते हैं हम, और अब सचिन को छोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार, सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है, जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वें, जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वें विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा, मसलान अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंड है, पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है एटीस का, सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखें बात कीजाए तो एटीस की जाच का दैरा इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है तो शक का दैरा भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पांचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कई ना कई संदेह और बढ़ा उसके अलावा उसके पास तो डोकुमेंट्स मिले वो संदेह के एक बड़ी इस मामने में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रहा है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है सब्सक्राइब करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वो फोन को फोरेंसिक जांच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक यह खुलासा नहीं किया ग मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेकशन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नधसर आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लदपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कैनाई़ कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुक्ता करने की कोशिश तमाम डॉक्यमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग दस घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच चारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी ख़बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सबवादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है चल रही है के पास के मिले हैं जिनके अलग अलग नमबर है जब उसके पूछ आच की गई अगी कि दो पासपोर्ट सीमा के पास एक नाम चे एक पड़े पन उलीए की जरहना के कैसे मोजूद है तो उस पर सीमा का जवाब यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वह उसका पर आगा जो तो उसके बात जो उसने रिम्यू कराया था वो दूसरा पासपोर्ट है, जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई हैं, उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है, जो रूर सीमा ने बताया कि उस राक्ते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोकरा से ग्रेटर जो पुक्ता करने की कोशिश नी जा रही है, इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल की जान बचाने की गोहार लगाई है, यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नधसर आ रहा है उतर प्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया, पडोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई, युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहारा चाया, फिर कुछ समय बाद स्वधेश लॉट गई, इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बुलाया, अब चार दिन पहले जूली ने खून से लतपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भीजा, परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है, अजे की माने मदद की गुहार लगाई, वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये, इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी, Breaking News यह कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है, सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क, देखें, बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से, दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क, ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है, सीमा, तो देखिए, ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से, और अभी तक कई सवाल पूछे गए है, लेकिन अलग अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है, एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है, वो ये हुआ है पूछताच में, कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था, सीमा हैदर्स ने, तो देखिए, UPATS की पूछताच में ये सिर्फ सची नहीं, बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था, सीमा ने, ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है, जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो, और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है, खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है, सीमा हैदर, सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है, बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है, सीमा, सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है, ये सूतर ब है, कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है, समझ लेती है, और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि बहुत ही सोच समझ के, सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है, तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है, जिससे ATS हैरान है, आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे, ATS पूछताच में जो बड़े खुलास है अभी तक हुएं, जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते हैं, सचिन से पहले भी बताया जा रहा है, कि जब सवाल पूछा गया सीमा से, क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टैक किया, तो सीमा ने कहा कि हा कुछ लोगों से संपर्क किया था, ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है, जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टैक किया था सीमा ने, ATS पूछताच में बड़े खुलास हुए हैं, जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क, यानि कुछ लोगों से कॉन्टैक की कोशिश की थी, दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टैक किया था, सीमा ने, ATS पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है, एक और जो जानकारी है वो ये, कि सीमा सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है, यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है, और सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है, सीमा हैदर, सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है, साथी एक और जानकारी है, कि सीमा से क कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल करना पातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रहे थी इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरते जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली एंस्यार में रहने वाले लोगों से कॉंट्राक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फर्राटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखे सीमा सचीन और सचीन के पिता से कल तकरीब आठ घंटे तक एटियस ने पूश्टाच की आज फिर उनसे पूश्टाच की जा रही है कल जो पूश्टाच की गई दरसल उस पूश्टाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ चीती तो उसके बियान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आज क्रोस चेक किया जा रहे हैं उसके बियान फिर से दर्च किये जा रहे हैं साथ ही उसने पूश्टाच की दोरान ये भी बताई कि इससे पहले वह इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क मे थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल जो पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो और साथी जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौजूद है और उनको भी सामने सीमा से पूश्टाच की जा रही है जी ठीक है जी तेंद में हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गए उनका भी रुख करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है को दिया हैं वह भी पुलिस ने देख है वह भी इसी सीमा को दिखाए गए तो यानि कि जहां जहां पुलिस को सदे हो रहा उसके अधार पर लगातार सीमा से पूश्टाच की जा रही हैillए साथ ही सीमा से जानने कोशिश की जा रहे है कि आखिरकार कपसे सचिन के परिवार नहीं बता रही है कभी वो कुछ होड़ नाम बताती है फिर कुछ होड़ नाम बताती है तो यहीं कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संधे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का दे रहा है और बढ़ रहा है और आगे भी पूस्ताच हो सक तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या क जैल में नहीं धाशी है। तुरी निया चारश थिर्भाट लगाते हुं। तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए आप काजमांडु वाली सादिन शादी कोई फ्रूफ है अपके पास यदि शादी को प्रूफ है फिर पास इसकी नागृत्ता यहां है यह उची पत्री है यह यह पास तुछ पास आपने जाए लेकिन इनके पास नागत पृष्टा नहीं है पाकिस्तान ने आप को रिभिस्थापिस कर दिया। पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉड़ा पुलिस की तेरा पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को 4 मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कॉपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथी उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी? एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दारे में है और क्या-क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को 3 आधार कार्ट भी मिले हैं मोबाइल फोन की भी जाच की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी, दो वीडियो कैसेट भी मिले हैं सीमा के पास से, सीमा एधर के पास से और इन सभी चीजों की जाच इस वक चल रही है भाई चार जन्म प्रमाण पत्र क्योंकि चार बच्चे हैं सीमा के, चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं, एक परिवार रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है, सीवा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले, 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वलबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई यह पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुक करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जहाँ चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आई आर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी दस मार्च को इसी साल वो हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीयर सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो Greater Noda तक पोँची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पोँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिंदुस्तान आदी की प्लानिंग थी सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलेश जाजेजंसी कल काठमांडू जाही निस मंदर में आपको साधी हुई है क्या मूँ फोट उ अगरा किजे थे जिन्स पंदी जी ने साधी की ती पिराई थी हूँ है वो पंदी जी कह देंगे कि हां हमने इंकी साधी कड़ा है बताईए कि तो पंदी जी मपधने करने सकते हैं कि जिस्टों करें जाएं यह चाहिए करें करने। तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई बच्चे तो आपके लिए आई थी तो बच्चे तो पहें वते आए थी तो पेसे आई थे उन्टेफ, मुझे केइगे। हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाऊं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा एटीस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है देखें बात कीज़े तो एटीस की जाच का दारह इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दारह भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पांचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कही ना कही संधे और बड़ा उसके अलावा उसके पास जो डॉकुमेंट्स मिले वो संधे के एक बड़ी वज़ा है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांचवी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहां पर पहुँची तो कही न कहीं या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है आपने बताया कि कई एसी जो जानकारियां है वो आप वाटसेप चैट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे ने सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य है लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वो उस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए पूरा डिटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा के उपर संधे जादर घर आया है उतर प्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और यह जानने की कोशिश कर रही है कि जितने ही साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है जीकल को देखें सीमा है दरसे कल दी आज़ी आज़ी पूस्ताच वी आज़ी पूस्ताच उससे चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोईडा के अंदर जो एटियस का दस्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाव जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा की आइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकितानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अलग नंबर है मुरादाबाद में एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगा手 यहां भी connection सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है पारेजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूस यह है कि सीमा हैदर से यूपी अटियस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटियस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटियस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी एटियस की पूछताच में यह बड़ी बात सामने आई है यूपी एटियस पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटियस ने सवाल इस बारे में पूछा तो और एटियस की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्छारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से एटियस भी हैरान रह गई है तो देखिए एटियस पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है, समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चौकाने वाले बाते क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक कि पूश्टाच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरत है जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉंटाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पड़े और एससे बिसका अच्छा था यानिकि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से लगातार संपर्क में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वह चैट डिटेल भी सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे हुए हैं क्या एटियस को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पुश्टाच होगी क्या अपडेट है पुश्टाच होगी तो आज भी लगाता है सीमा से पुश्टाच की जा रही है किसी गुप्त इस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोश्च कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती ही नजर आ रही है और जो इंटर्वियू उसने मीडिया को दी हैं वो भी पुलिस ने देखे हैं वो भी सीमा को दिखाई गए है तो यानि कि जहां जहां पुलिस को सद्धे हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूस्ताच की जा रही है और साथ ही सीमा से ये भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का देरा है और बढ़ रहा है और आगे भी फूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे है विवेक और जीत अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए ए आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ती सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़िवी है पांच वी तक पड़िवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कह पुछ पुछ नहीं आती है। तो सुना आपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा। सीमा को मालूम नहीं है। तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो कि सीमा पर अब शक और बढ़ाती है। सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए। सीमा पर आदार्पर आस्पू भारती के नाजोटी का एक पर शादी का कोई प्रूफ है आपके पास। पाकिस्तान ने आपको विस्थातित कर दिया, निकाल दिया, इसमया फिलाल विस्थातित पाचास्तानी, आप भारत की नागरिक नहीं हो ना मिजी भारत के का पाइस कभूनगी ना मिजी भारत के कभूह कर रहा है न पाभिष्थातित पूतो अप पे विस्थातित की नोिजी कराई वहां है पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में इसमें बड़े खुलासे हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि F.I.R. की जो कॉपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी ब रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दायरे में और क्या-क्या मिला था जो ये पास पोर्ट सीमा सीवा के चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं एक परिवार रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी सीवा के पास से मिला है अभी भी एटीएस लगातार पूछताच कर रही है सीवा से कई इसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि F.I.R. में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले चार जुलाई 2023 को F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभू पूरा में ये F.I.R. दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कौपी में हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दोस अयोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रोख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्श किया था उसके तरण बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दियों उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वो फिर वहां से जुडें लोगों के बयान दर्च किये हों तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ाए कि अब जहांच ATS को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस F.I.R की तो F.I.R में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकायदा उसने मलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोकरा और उसके बाद फिर पोकरा से बस पकड़ कर सचिन के साथ वो greater newda तक पोँची है तो पहले क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदोस्तान नहीं पहुँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उसे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब बच्छों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमुल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता ज़ा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बार भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजन्सी कल काठमांडू जाएं इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजे थे जिन पंडी जी ने साधी किती कराई थी वो है वो पंडी जी कह देंगे कि हमने इंकी साधी कराई बताईए कह देंगे वो पंडी जी इसिए प्रको ऐस चुझे शाधी करते में बताई यह ने कंपने ने मैं आपकी साधी कह देंगे मैं भीटाता इन पहम हम्यम्यां सभी के बहुट prime अब हैस्ट इस्टीपारि हर टो देखिए टीवी 9 की स्टिंग ने सीमा का दो कोई भाई नहीं है यह सीमा ने कहा है गुलाम हैदर का 138 भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा रहे इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने कहा था बुट अब है नहीं हुआ नहीं है पाई तो बच्चे थो पहले राप अके लिए आई थी तो बच्चे कैसा थे तो दोबारा मापिस काथ नहीं आए था नहीं है सिमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संडे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी वी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजन्ट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा ए एटीएस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखे बात की जआतो एटीएस की जास का जारा स्वालों के इस दोकूमेंट्स मिले वो संदे के एक बड़ी वजह है क्यांस के साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आजाना यानि कि अगर पांची पास है तो उसे पूरे route की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे अपनी book कराई तो कहीं न कहीं या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामने में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया, वो भी नहीं बता पा रही है, वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है, जाँच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाँच पहुंच चुकी है और लगातार प्रोलिस जो है इस मामने में कुछ उक्ता सबूर दिता लेकिन जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डिलीट किया गया है आपने बताया कि कई ऐसी जो जानकारिया है वो वाटसेप चैट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए भीजा गया पूरा डिटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा के उपर संधे जादा गहर आया है उतर प्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लटकाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुक्ता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसिस को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये I.S.I. की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए है हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आयी है दरसल ये पूछता सीमा के एडन्टिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दिगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात कुलिप के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकितानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे हैं तो सीमा के पास से मिले हैं जिनके अलग अलग नंबर है जब उसके पूछ आज की किए गे तो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई हैं उन तमाम बातों को पुकता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर सीमा ने बताया कि उस राक्ते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस बस की पैचान करने की कोशिश नीजा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल को दिया था यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उतरप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हेदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पडोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लॉट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये उनका बेटा है वो किसी महिला के साथ में भार चला गया है और अब उसको वहां से नहीं आने दिया जा रहा है इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गया है कि सीमा हैदर से यूपी एटीयस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली एंसियार के लोगों से किया था संपर्क एटीयस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीयस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी एटीयस की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है यूपी एटीयस पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटीयस ने सवाल इस बारे में पूछा तो और एटीयस की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्चारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से एटीयस भी हैरान रह गई है तो देखिए एटीयस पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुए जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट समझ दे देते सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के अवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूशताच में जो बड़े खुलासे हुए वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिल्ली NCR में रहने वाले लोगों से कॉंटाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बहुत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहद चौकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरते है जितेंद्र क्या-क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई और साथ साथ इससे जानने की कोश्शिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्ताच के नहीं रहने वाले है अनों की डिटेल उससे पूछताच की दौराण पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरूगेशन की जा सके और जा जा करा बौर्डर के पास भैका था उस फोन की भी डिटेल प्लिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो साथ ही जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वह चैट डिटेल भी atS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूश्टाच की जा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए एटीएस दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका विरुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई च सीमा से पूश्टाच की जा रही है किसी गुप्त इस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुम्रा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही और जो इंटर्वियू उसने मीडिया को दिये हैं वो भी पुलिस ने देखे हैं वो भी सीमा को दिखाए गए हैं तो यानि कि जहां जहां पुलिस को सद्धे हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूस्ताच की जा रही है और सा एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं सुत्रों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वो कुछ हो नाम बताती है फिर कुछ हो नाम बताती है तो कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संधे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रह एक्षन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांचवे तक पड़िवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग उपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए पाकिसाना को रिस्ठापित कर दिया निकाल दिया रहा कि समयास चाहएं अब भारत क्यिंगायाख मैनि वह के लगनिऊ है क्या कि हम अब यदो एक साधी का अभारत कि अजहाएं, कोई पोटो है अगि पोलिस जांजन्स शादी कि अँपको फोट इस मंदर में पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है कि देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी? एक टूटा हुआ मोबाइल फॉन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फॉन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने सीमा के दारे में, और क्या-कया मिला है, कुल-चै पासपोर्ट, सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को, तीन आधार कार्ड भी मिले हैं, मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है, जिसमें से एक मोबाइल फोन टूटा हुआ मिला था, डेटा डिलीटेड था, दो वीडियो भी, दो वीडियो कैसेट भी मिले हैं सीमा के पास से सीमा एदर के पास से और इन सभी चीजों की जाच इस वक चल रही है वहीं चार जन्म प्रमाण पत्र क्योंकि चार बच्चे हैं सीमा के चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं एक परिवार रेजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी स सीवा के पास से मिला है अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है सीवा से कई इसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई है सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्श किया ता उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके लावस पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बयान फिलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जाच एटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आई आर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताई कि इस से पहले भी 10 मा कि अंदर बाकाइदा उसने मोल मुलाकाद की चीन से ऑर उसके बाद वह वापस पाकिस्तान लोड के ती और फिर मशान के अंदर वह वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोख्रा से बस पकड़ अगर साथ वह ग्रेटर पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुँची थी। ये वो तमाम सवाल है, उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब, कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिंदुस्तान नहीं की प्लानिंग ती। पर एक और खुलासा हुआ है, सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है, भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है, ये बाद भी सीमा ने बताई है, तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजनसी कल काटमांडू जाहीं इस मंदर में आपकी साधी हुई है, क्या वहाँ फोटो अगरा किजे से, जिन पंडी जी ने साधी कराई कि वो हैं, वो पंडी जी कह देंगे कि हमने इंकी साधी कराई है, बताईए, कह देंगे वो पंडी जी, हैं? आपने हैं साधी जी, अचिर आप हाम रखाने मेंजें, आपकी सिंदाई खाता है, कि मी हमे और मेरी पारम क को रिकांगे हैं, बताई हम और मुला की देंगे गालारां साधी जाहीं जाता है, कि मैं दो यृनक जाहीं परिग Помलिए किमन आता है, वो लाकि में भुट आपकी स तो देखिये tv9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है यह सीमा ने कहा है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है पुलिस आई ती और आपने कहा था मेने क्या कहा था मैने क्या कहा था हुए टाओ आल कोई जाए था है तुसे हो फॉसर जा किना लुए जुबंत एक पो कहा दो हुआ है कि रहे खुब हो आखिए खिए भुषक्षण का Seal अगला पाई खरोघ्वार्व एख टीदित ऑसका से खाल जुए जुए जबने माँ के खाली करेख रेह आखँ वी तो खाली явा हुए हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है टीवी नाइन के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी हैं जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से मार साथ जुड़े हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है एटीस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखें बात किजैंकी जाच का दैरा इस मामले बढ़ता चला जा रहा है तो जिस तरह से इंग्लिश बोली तो उससे कहिनinskyily संदह है और बड़ा इसके अलावा उसके पाँ तो डोकुमेंट्स मिले वो संदह के बड़ी वजह है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पाँच्वी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी की तरह सी थी और की तरह से उसने टिक्टे अपनी बुक कराई और यहाँ पर पहुंची तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जांच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है वो आप वाटसेप चाट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके कि बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब उस सस्पेंस बना हुआ है सीमा को ले करके मुरादाबाद में भी एक बाने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लत्पत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परेजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के I.S.I. आपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उमर का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारीया एटेश की पूस्टाच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उमर सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लिकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिया लगतार सीमा हैदर उसके पती सचन और उसके पता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुकता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जीतेंदर को देखें सीमा अदर से कलबी आड़ जंटें पूस्ताच जी आज पिर सीमा के पूश्टाज उससे चल रही है इस वक्त सेक्टर एक्टावन नोडा के अंदर जो एटियस का दस्तर है, वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है, इसके अलावज़ सचिन के पिता है नेतरपाल वह भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्टाज की जारी है दरसल ये पूश्टाज सीमा के आइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है, उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात कुलिप के सामने पेश चाहे, वह उसका अपना पाकिस्ताजी आइडेंटिटी कार्ड हो, इसके लाओ जो उसके पासपोर्ट है, दो, उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है, दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है, जिनके अलग अब नंबर है जब उससे पूश्टाज की गई कि दो पासपोर्ट सीमा के पास, एकी नाम से एकी पदेपल हो लिए कि जनम तित्री की कैसे मौझूद है, तो उस पर सीमा का जवाब ये था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है, वो उसका उसकी तित्री निकल चुकी थी, तो उसके बाद जो उसने रिन्यू कराया था, वो दूसरा पासपोर्ट है, जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है, उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है, जो रूर सीमा ने बताया, कि उस रास्ते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोखरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी, उस उस बस की पैटान करने की कोशिश नी जा रही है, इसके अलावा जो प्रोफाइल, उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल को दिया था, उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है, साथ इसको फोरें सिक्टी के बाद देगा है, जितन दियारी कि मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया, पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली, जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई, युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रे अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा, परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है, अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे रिये इसको वहां से नहीं आने दिया जा रहा है, इस माम में की जो जाच है, वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कॉन थी ब्रेकिंग न्यूस यह कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन्च से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखे बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए हैं लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझके सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समर्च करके गोल मुल नपातुला जवाब दे रही है सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल करना पातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फर्राटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक कि पूश्टाच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया में सीधे उनका रुकरते जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब एटीएस ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिल्ली एंस्यार में रहने वाले ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसेंट भी उसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं रहा था कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी तो उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आच क्रोस चेक किया जा रहे हैं उसके बयान फिर से दर्च किया जा रहे हैं सीमा इनसे लगातार संपर्ख में थी जो सीमा ने तोडकर बॉडर के पास फैका था की भी डीटेल पलीस के पास आ गई है और उस डीटेल और साथी जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डीटेल भी एटीएस के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूश्टाच की जा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया है उनका भी रुक करते है विवेक जिस तरीके के सवाल पूशे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आठ गेंटे तक पूश्टाच हुई तो आज भी लगाता है सीमा से पूश्टाच की जा रही है किसी गुप्तिस्थान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशच कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदभास नगाए द भाता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ हो बात करती हुए नजर आ रही और जो इंटर्वी उसने मीडिय को दिये हैं वो भी पुलिस ने देखे हैं, वो भी सीमा को दिखाए गई हैं तो यारनी कि जहां-जहां पुलिस को संद्धे हो रहा है, उसके आदार पर लगातार सीमा से पूस्ताच की जा रही है हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वो कुछ होड़ नाम बताती है फिर कुछ होड़ नाम बताती है तो इस तरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस के जाज का जा देरा और बढ़ रहा है सीमा से जो हमारे संयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए एक और चौकाने वाली बात ये कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा फराटे से अंग्रेजी बोले पर सीमा का रियाक्शन जेल में सी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा इंग्री नहीं आती है तो यहां पर यहां पर यहां पर हम तो चालिस्तान के होगे हम पर इसमें इसमें कुछ कुछ सवाल दूट रहे हैं तो अब जैसे हाथ में इस निशान के सीट के है तो अच्छा अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काठमांडवाली सादी की तो बजयरा है क्या प्रशी के आदार पर आथकू भारत की नाजोटी की आभी जाएगे मिल सकती है ज़िस फोटों भी हो तो शादी को कोई प्रूफ है आपके बास यह पतनी है उसकी नागरिटा यहां है यह उसकी पतनी है यह पास विस्थातित पतनी है लेकिन इसके पास नागरिटा नहीं है पाकिस्थान ने आपको विस्थातित कर दिया निकाल दिया इससमया फिलाल विस्थातित पतनी है आप यह दी साधी का is कोई कुटैों फोटो। अदगी पुलिस जाच मांडू जाएंगी जिस मंदर ने आपको साधी हुई है क्या भाउआ फोटो वगेरा किजे से इन पंडिकी ने साधी ही किसी तराही की वो है, ह् kır ils suf वो पंडीजी कह देंगे कि हाँ हमने उकी साधी कराई है बताईए कह देंगे वो पंडीजी और देके पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है TV9 पर सीमा के खिलाब दर्ज F.I.R की कौपी है चार जुलाई को दर्श की गई थी F.I.R. हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो F.I.R. की कॉपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं चार जुलाई को ये F.I.R. सीमा के खलाफ दर्श की गई थी 13 माई की रात यमुना एक्सप्रेस वे पर उत्री थी सीमा F.I.R. में सीमा हैदर की एंट्री का पूरा रूट भी लिखा हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की 13 पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोल मुल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-kya मिला है सीमा के पास से, मुबाइल की हालत क्या थी? एक तूटा हुआ मुबाइल फून सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फून से जो डेटा था वो डेलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा के दाइरे में और क्या क्या मिला हैकुल सभी चीज़ों की जाच इस वक्त चल रही है बहीं चार जन्म प्रमाण पत्र चार बच्चे हैं सीमा के चार बंच सर्टिफिकेट भी मिले हैं एक परिवार रेजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है सीवा से कई ऐसे सवाल है जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि F.I.R. में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई है सबसे पहले चार जुलाई 2023 को F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभू पूरा में ये F.I.R. दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुँची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कॉपी में हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेत्रपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्श किया था उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावास पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसीज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्ट्रोनिक इविडेंसीज हो चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बयान दर्च किये हों तो तमाम इविडेंसीज इखटा किये गए और उसके बाद ही पुलिस का शक जो है और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचीन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो ग्रेटर नोड़ा तक पोँची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पोँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब क्या आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिदुस्तान नहीं की प्लानिंग की चार बच्चों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुँच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता ज़ा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए टीवे नाइन के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजनसी कल काटमांडू जाहें इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महाँ फोटो अगरा किजेते जिन पंडी जी ने साधी कराई कि वो हैं वो पंडी जी कह देंगे कि हमने उनकी साधी कराई है बताईए कह देंगे वो पंडी जी आप शुआ ना सदो में पहता है अध़र किस्टों करें छ Catalina को जी जाची ने सकती है पताँ मेरी ने दिकारे दिया करना बताई है तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है। तेला भाई है। तेला भाई है। तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है, पाकिस्तान नहीं जाना है। सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं। अलग हो सकते हैं हम। और अब सचिन को छोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है। तीवी नाइन के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्रूजिव दस्ता वेज भी हैं। मेरे साथ मेरे सख्योगी विवेक भी जुड़े भे हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े भे हैं। क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजट है, पाकिस्तानी जासूस है। क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है? तो इसी के चलते लगातार जो है जाँच का दारा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाँच पहुंच चुकी है और लगातार पुलिस जो है आपने बताया कि कई एसी जो जानकारियां है वो वाटसइब चैट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब से पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जांच के लिए भीजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सी से जादा घराया है लेकिन जसूट हमारे बताद सीमा को लेकर के मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का धसर आ रहा है उतर प्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेसबुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वही SSP मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वह महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारीया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोमेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी कि पूस्ताच में क्या कुश निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जिकल कुल देखे सीमा है दर से कलभी 8 घंटे पूस्ताच भी आज की पूस्ताच जिससे चल रही है इस वक्त सेक्टर 51 नोईडा के अंदर जो ATS का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाओ जो सचिन के पिता है नेतरपाल वही वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्टाच की जा रही है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात पुलिप के सामने पेशिया चाहे वो उसका अपना पाकिस्तानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जा रहे हैं वो उसके अब जब दो तक सीमा ने बताया है जो रूर शीमा ने बताया के उस राव्टे से वो उसी बस के अंदर बैठ कर पोखरा से गेरह तर नोड़ा से रहे ही उस बस की पहशान कर दो इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल की इसको दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है साथ इसको फॉरेंश प्रेंश प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लतपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहनाए कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं दे कि वह महिला पॉन थी ब्रेकिंग न्यूज यह कि सीमा हैदर से यूपी एटीयस की पूश्टाच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संप देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली एंसियार के लोगों से किया था संपर्क एटीयस की पूश्टाच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीयस की टीम पूश्टाच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे किया था सीमा हैदर से ने तो देखिए यूपी-एटीयस की पूश्टाच में ये बड़ी बात सामने आई है बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे हैं सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल करना पातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से एटीएस भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूछताच में ये चोकाने वाले खुला से हुए हैं सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार न अटाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फर्राटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी पूश्टाच की आज फिर उनसे पूश्टाच की जा रही है कल जो पूश्टाच की गई दरसल उस पूश्टाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फर्राटेदार तरीके से पढ़े और एसन्ट भी उसका अच्छा यानि कि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी तो उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर स उसको आज क्रोस चेक किया जा रहे हैं उसके बयान फिर से दर्च किये जा रहे हैं साथ ही उसने पूछता अच की दौरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो की दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब ये कौन लोग हैं उनकी डिटेल उससे पूछता अच के दौरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटारोगेशन किया जा सके और जाना जासे कि आखिरकार की सिलसले में सीमा इंसे लगातार संपर्क में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़क के पास भैका था उस फोन की भी डिटेल प्लीस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वह चैट डिटेल भी एटिस के पास मौजूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की जा रही है जी चीए जिते इन दर मारे साथ देखिए सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है। जहाँ जहाँ पूलिस को सद्य हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूश्टाच की जा रही है और साथ ही सीमा से ये भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने क्या उसको किसी ने गाइट किया था कि कैसे कैसे रूट से होके निकलना है हर एक नाम जानने की पूलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं सुथरों कहना कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वह कुछ होड़ नाम बताती है फिर कुछ होड़ नाम बताती है तो यहीं न कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संधे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का देरा और बढ़ रहा है और आगे भी पहुत हम अंग्रेजी बोलना ये सेमा मैं पालएप तब हमारी ऑन यह उद्ल सेखा hem यहां सब्सक्राइब कर दो है जैल में नहीं है जैल में यहां पर यहां पर हम तो चालिश्टान के हो गया हम पर जुट रहे हैं तो इसमें कुछ कुछ सवाल उठ रहे है था जैसे हाथ में निशान किसीट के है तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए सामने शादी का कोई प्रूफ है अपके पास उसकी नागरिक्ता यहां है यह उसकी पत्री है पाकिस्तान ने आपको विस्थातित कर दिया, निकाल दिया, पिस्ताने आप फिलाल विस्थातित कर दिया, आप भारत की नागरे के नहीं हो मैं यह भारत के विस्थातिकर, कभी के की नापम कि भारत कमों? ना में भारत ने पाप चनाने परत्यातित कर दो तो बाद पोटों कोई पूटों कि वाँ कोई पोटो.. अलाकि पुलिस जाज एजन्सी कल कटमांडू जाएंगी जिस मंदर में आपकी साधिय हुई है क्या वहाँ फोटो खेने से गिन पंडीजी ने साधि की परिटी कराइजी वह हैं पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की एफ़ायार सामने आई है एफ़ायार में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस एफ़ायार में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले चार जुलाई दोजार तेईस को जो एफ़ायार दर्श की कई थी उस एफ़ायार की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को चार मोबाईल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए है कई सवालों का गोल मुल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताज में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कॉपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मुबाइल की हालत क्या थी? एक टूटा हुआ मुबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो कैसेट भी मिले है सीमा के पास से सीमा एदर के पास से और इन सबी चीजों की जात इस वक चल रही है बही चार जन्व प्रमाण पत्र क्यूंकि चार बच्चे हैं सीमा के, चार बर्च सर्टिफिकेट भी मिले हैं, एक परिवार रिजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है सीवा से कई ऐसे सवाल है जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई है सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुँची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कौपी में हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई यह पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जाच एटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आई आर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताई कि इससे पहले भी दस मार्च को इसी साल वो हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो greater nerda तक पोँची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पोँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब क्या आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिंदुस्तान नानी की प्लानिंग थी सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पताईए कहताएं के वो पंढ़ी ज़े ना यह अपार करता है? नहीं करने हो नहीं करता है। थो कशी तहाँ है? कर दो कम निकाला? तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई पुलिस आई थी और आपने कहा था तो जबी देगिया यहा ऑप मैं ने क्या कहा था हूं लिए पुलिस से बच्चे तो अपने आए था ना बच्चे तो पहले रवाब अके लिए आई थी तो बच्चे कहा थे इस जबारा है हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और आप सचन को जोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संडे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर कि सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है संदह के एक बड़ी वजह है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांचवी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह सी थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी book कराई और यहां पर पहुँची, तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया, या फिर सीमा, जो है, इस मामले में गुम्रा करने में लगी हुई है, तो साथ किस ने दिया, वो भी नहीं बता पा रही है, वो भी नाम-लगातार बदल डिलीट किया गया है आपने बताया कि कई एसी जो जानकारियां है वो आप वाट्सेप चाट से लेकर के वो डिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके कि बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब से पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जांच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सी से जाधा घराया है मुरादबाद में भी एक बाने अपने बेटे की जान बचाने की गोःर लगाई ए यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का धसर आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के I.S.I. ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटेस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गयी है और आप देखिए कि तमाम information's सीमा हैदर को लेकर आ रही है और इसके बाद ATS समेट तमाम केंद्री एजनिया और state agencies लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी ख़बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुश निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जीगल कूल देखें सीमा एदर से कल्पी आट जिंटें पूस्ताच वी आज पूस्ताच उससे चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोडा के अंदर जो एटियस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाव़ जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा के अडिन्टिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात कुलिप के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकिस्तानी अडिन्टिटी कार्ड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अग नंबर है जब उससे पूश्ताच की गए जो तूसरा पासपोर्ट है जो रूर सीमा ने बताया कि उस रागते से वो उसी बस के अंदर बैखकर पोकरा से ग्रेटर नेवड़ा तक कोची थी, उस बस की पैचान करने की कोशिश नी जा रही है, इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल को दिया था, उस सीमा पार प्रेम प्रसंग का नजर आ रहा है। कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है। कि जांच है, वो हमारी इंटलिजेंस टीम को दी गई है। और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी। ब्रेकिंग न्यूस यह है कि सीमा हैदर से यूपी ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है। सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क। देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से। दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क। ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए हैं लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐ साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर्स सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है ये सूतर बता रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते हैं सचिन से पहले भी बताय जा रह सवाल का नपातुला जवाब दिया है या नि कि बहुत सोच समर्ज करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है सवाल का सीमा बहुत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथी एक और जानकारी ए कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल करना पातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फर्राटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहद चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरत है जितेंद्र क्या-क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिल्ली सीमा रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फर्राटेदार पढ़ लेती है सीमा यह तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखे सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आठ घंटे तक एटीएस ने पूश्टाच की आज फिर उनसे पूश्टाच की जा रही है कल जो पूश्टाच की गई दरसल उस पूश्टाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पड़े और एसन्ट भी उसका अच्छा था यानिकि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नही भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो कि दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब ये कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूश्टाच के दोरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया ज जासे कि आखिरकार की सिल्सले में सीमा इंसे लगातार संपर्क में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल जो पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट ड सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूशताच होगी क्या अपडेट है बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आठ गेंट तक पूशताच होई तो आज भी लगाता है सीमा से पूशताच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौद सीमा से पूशताच की जा रही है और साथी सीमा से ये भी बात जाने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कब से सुटिन के परीबार वालों के pensa ती इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी क्या उसको किसीने गाइड कीया था कि कैसे कैसे रूट से निक पुलिस के जाज का जा रहा है और बढ़ रहा है और आगे भी फूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे है विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए एक और चौकाने वाली बात यह कि टीविनाइन भारत वर्श के स्टिं ओपरेशन में बोली सीमा फर्राटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का रियाक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी व तो कुछ पुछ चाहए कि जर्के है कि स्कनी भूग के बहुते हैं. वो उज दे कृEmज करेगी। कि अभी ऐसकी में सब्स्ने उचें ही, मैं जीर्झना लेंकि? जेएं मैं बछादव कें रहा थी। आपिमें यहाँ पर यहाँ पर यहाँ बजाने हम की सीन. तो सुना अपने सीमा का जवाब वो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए ने कंडित है आप भारत से इसका नहीं है अदागी पुले से जाजेजंसी कल काटमानु जाहीं इस मंदर में आपकी साधी हुई है, क्या वहां फोटो वगरा किजे से, जिन पंडी जी ने साधी की तराई की वो हैं, वो पंडी जी कह देंगे कि हमने वो की साधी करा ये, बताईए, कह देंगे वो पंडी जी, हैं? और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है, टीवी नाइन पर सीमा के खिलाफ दर्ज F.I.R. की कॉपी है, चार जुलाई को दर्ज की गई थी, F.I.R. हर्याना के वल्लब गड़ से पकड़े गए थे, सीमा और सच, ये देखिए, यही वो F.I.R. की कॉपी है, जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, चार जुलाई को ये F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी, 13 माई की रात यमुना एक्स्प्रेस वे पर उत्री थी, सीमा, F.I.R. में सीमा हैदर की एंट्री का पूरा रूट भी लिखा हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की 13 पनों की F.I.R. सामने आई है, F.I.R. में क्या है, इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं, पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं, सबसे पहले, 4 जुलाई 2023 को, जो F.I.R. दर्श की कई थी, उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई, ये देखिए, क्या मिला पुलिस को, चार मुबाइल फोन मिला है, सीमा हैदर के पास, और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मि किया था, जिसमें सीमा ये भी बताती है, कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी, आपको ये भी बता दे, कि F.I.R. की जो कॉपी है, उसमें सीमा ने ये बताया, कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत, भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते, और साथ उसने ये भी बताया है, कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी, अब जल्दी सही आपको बताते हैं, कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से, मोबाइल की हलती, एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया, और कहा ये भी जा रहा है, कि फोन से जो डेट आँट तेमा those प्सा कि ज़ें आज तक इसे एक नोबाइल फोन तूटा हूँ मिलस भीडियो तो वीडियो कैसेड फी मिले है सीमा के पास से उनील युषेद के पास से और सभी चीजों की जाट इस वक्ता चल रही है想 चार जन्म अपत्र क्योंकि चार बच्चे हैं सीमा के चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं एक परिवार रजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है सीवा से कई इसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कौपी में हर्याणा के वलबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई यह पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुक करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जहां चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ फाई यार की तो एफ फाई यार में के जरीयों सीधा पोख्रा आई थी और साथी पोख्रा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचीन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड करेती और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोकरा और उसके बाद फिर पोकरा से बस पकड़ कर सचीन के साथ वो greater nevoda तक पोँची है तो पहले वो क्यों आई, पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जारे इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में चार बच्यों को लेकर में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस इस्टिंग का हिस्सा पुलेस जाच एजनसी कल काठमानु जाएंगी इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या वहाँ फोटो अगरा किजे से जिन पंडी जी ने साधी कराई कि वह हैं वो पंडी जी कह देंगे के हां हमने उनकी साधी कराई है बताईए कह देंगे वो पंडी जी पंडी जी कहीं, जी में आपकी कराई है कि अधिता इसे जाच उनकी द्विटी जाएं दिए अपकी कदेश्टा के दुटी है तो देखिए टीवी नान के स्टिंग में सीमा का गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो कि सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है खीडिट थि और आमने कहा था तशिज कए भाई खीडिया करते हैं कि नहीं क्याता हैं कि छिन दर बैष्चे थाकर भाई मैं है तरिया वके थी कई दूपलं प्रद यह ब्रूंगरत निसना के मत्या भंपड़ ि भी गाइज थे क्पल जान सब्सुंब कंद रहे प्रटब कर वंद आपके दूचर में असे अदन आप, एक हाई जो आन सबस्क्राइट पोल्स हाई। हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जूड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ, मेरे सज्योगी विवेक भी जुड़े वे जो की एटीएस दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वे विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंड है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है तो ATS की जाच का दारह इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दारह भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पाँच वी पास है तो जिस तरह से उसे इंग्लिश बोली तो उससे कहिना कई संदेह और बड़ा उसके अलावा उसके पास तो डोकुमेंट्स मिले वो संदे के एक बड़ी वजह है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांचवी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहां पर पहुंची तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जाँच का दाइरा बढ़ता चला जा रह वो आप WhatsApp चाट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके कि बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब से पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए भीजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद स सीमा के उपर संधे जादा गहर आया है लेकिन जुस्पेंस बना हुआ है सीमा को लेकर के मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उतर प्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेसबुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अज़े के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अज़े को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लटपत अज़े का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अज़े की माने मदद की वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारतवर्ष पर देखे सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्टाच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोमेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है कि जितने साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जिकल कुल देखे सीमा है दर से कल्पी 8 घंटे पूस्ताच ही आज पूस्ताच उससे चल रही है इस वक्त सेक्टर 51 नोईडा के अंदर जो एटीयस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलावा जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जा रही है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात कुलिप के सामने पेशिया चाहे वो उसका अपना पाकिस्तानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाव जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाप किये जा रहे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास एक ही नाम से एक ही पदेपर लो लेकि जर्म तिति की कैसे मौजूद है तो उसे पर सीमा का जवाब यह था, как पहला पासपोर्ट है वह उसका तिफ़ा निकल चुकी थी तो उसके बाद जो सने रिंब्यू कराया ता वो दूसरा पासपोर्ट है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल की इसको दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है साथ इसको फॉरेंशी के पास बिज़ा है मुराधाबाद में भी एक मा ने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उतरप्रदेश की मुराधाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लत्पत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भीजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मा ने मदद की गुहार लगाई वही SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस माम में की जाच है वो हमारी इंटेलिजन स्टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूज गये कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखे बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए हैं लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे है सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौछाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आप डेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले ल लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहर टेज द पातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पड़ी है ये बेहर चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान ह तो देखिए अभी तक की पूछताच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए हैं सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया है मैं सीधे उनका रुकरता है जितेंद्र क्या-क्या खुलासे अब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रहे थी पहुची थी तो उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आज क्रोस चेक किया जा रहे हैं उसके बयान फिर से दर्च किया जा रहे हैं साथ ही उसने पूछता की दौरान ये भी बताई कि इससे पहले वह इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क म पहले थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो और साथी जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौजूद है और उनको भी सामने परकर सीमा से पूश्टाच की जा रही है जी ठीक है जी तेंद में हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया ह कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है पूश्टाच होई तो आज भी लगाता है सीमा से पूश्टाच की जा रही है किसी गुपनिस्तान पर और पूलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विराद्वास नज़र आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नज़र आ रही इंटर्व्यू उसने मीडियकों दिये वो भी पुलिस ने देखे हैं वो भी SEMA को दिखाए गई हैं तो यानि कि जहां-जहां पुलिस को सध्धे हो रहा है उसके अधार पर लगातार, SEMA से पूस्ताज की जा रही है और साथ ही, SEMA से ये भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आकिरकार वो कब से सचिन के परिवा पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का जारा है और बढ़ रहा है और आगे भी पूस्ताज हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए एक और चोखाने वाली बात ये कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा फर्राटे से अंग्रेजी बोले पर सीमा का रियाक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा इसमें कुछ कुछ सवाल दूट रहे था जैसे हाथ में इस निशान किस सीज़ के है तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काँचमांडवानी शादी की इस पोई फोटो बज़ा है क्या किसा उसकी नागरिटा यहां है जो उसकी पत्ति है आप भास पिस्दियो तुन हो। नार्थ पास नागलिश्वाहा नहीं है। दो पाकिस्तानने आप तो विष्थापिस कर दिया। पाकिस्तान नेरए को कब्रे तो घंली कोने के नीशऩ़ा अब ज़रा पर चाइब है। कोई पूरूफ है कि बाइब कोई कावज, पोटो लागी पुले जाज एजन्सी कल काटमानु जाएंगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या वहाँ फोटो अगरा किजे से जिन पंडीजी ने साधी किराई थी वो है पंडीजी कह देंगे कि हमने उनकी साधी कराई है बताईए कह देंगे वो पंडीजी पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खलाब दर्ज फाई आर की कौपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी एफाई आर हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो एफाई आर की कौपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं चार जुलाई को ये एफाई आर सीमा के खलाफ दर्ज की गई थी 13 माई की रात यमुना एक्स्प्रेस वे पर उत्री थी सीमा एफाई आर में सीमा हैदर की एंट्री का पूरा रूट भी लिखा हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की गई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है कि देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दाइरे में, और क्या-कया मिला है? कुल 6 पासपोर्ट, सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को, 3 आधार कार्ट भी मिले हैं, मोबाइल फ़ोन की भी जाज की जा रहे हैं, जिसमें से एक मोबाइल फोन टूटा हुआ मिला था, डेटा डेलीटेड था, दो वीडियो भी, दो वीडियो Castle भी मिले है सीमा के पास से, सीमा एधर के पास से और इन सबी चीजों की जाच इस वक चल रही है वहीं, चार जन्म प्रमान पत्र, क्यूंकी चार बच्चे हैं, सीमा के चार बच सर्टेफेकेट भी मिले हैं, एक परिवार रिजिस्टेशन सर् से मिला है अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है सीवा से कई इसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई है सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्श किया ता उसके तरण बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके लाव स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बयान दर हो तो तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वजाए कि अब जहांच एटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आईर की तो एफ आईर में सबसे महत्पूंग बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताई कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचीन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीये सीधा पोखरा आ तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदूस्तान नहीं पहुची थी तो ये वो तमाम सवाल है उसे पूछे जा रहे हैं चार बच्चों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुच गई भारत कई सवालों के गोल मुल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जुआ रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बात भी सीमा ने बताई है तो आपक शादी कीविने वो है पांडी जी कह देंगे कि हम ने उकी साधी करा है given बताईये के देंगे वो पांडी जी कह देंगे रहा है लाई नहीं जाजित्तान चुका हो नहीं सकाते है तो जाने क कौने पर जयाना है तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वातेला भाई है। हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं। सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है। तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है, पाकिस्तान नहीं जाना है। सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाऊं। अलग हो सकते हैं हम। और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है। तीवी नाइन के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी हैं, जानकारियां भी हैं जो लगातार हम आपको दे रहे हैं। मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े हैं। विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रहे हैं कि सगा भाई नी है बलकि सौतेला भाई है। अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी। क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है। क्या ये शक अब गहराता जा रहा है एटीस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है। कि आफिज के बात कीजा एतीस की जाच्ट का जयरहा है इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दैरा भी बढ़ता जा जा ह्यूकि जिस तरह से सिमा ने पहले बढ़ता जा रहा है। यानि कि अगर पाँचीपास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी के तरह से थी? और किस तरह से उसने टिकटे अपनी बुक कराई है और यहां पर पहुची? तो कहीं नहीं या तो किसी ने साथ दिया और सीमा इस्सेमा गुम्रा करने में लगी हुए है. तो साथ किस ने दिया, वो भी नहीं बता पा रही है, वो भी नाम लगातार बदले जा रही है, तो इसी के चलते लगातार जो है, जाँच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है, नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाँच पहुंच चुकी है, और लगातार पुलिस जो है, इ जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके जो बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके लाव कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जाच के लिए भीजा गया पूरा डिटा रिट्रिव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा के उपर संधे जादर घर आया है लेकिन जफूच हमारे बतार में बाने अपने बेटे की जान हार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मा ने मदद की गुहार लगाई वहीं स्स्पी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये उनका बेटा है वो किसी महिला के साथ में भार चला गया है और उसको वहां से नहीं आने दिया जा रहा है इस मामले की जू जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं दे कि वो महिला कौन थी टीवी नाइन भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटेस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद एटेस समेट तमाम केंद्री एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पिता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने इस साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी पूस्ताच में क्या कुश निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जिकल को देखे सीमा है अदर से कल्पी आट गिंटे पूश्टा चुई आज की पूश्टा चुई आज की पूश्टा जो से चल रही है इस वक्त सेक्टर एक्टावन नोडा के अंदर जो एटियस का दस्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाओ जो सचिन के पिता है नेतर पाल वही वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्टाच की जारी है दरसल ये पूश्टाच सीमा की आइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात पूलिप के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकिस्तानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके लाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास एक की नाम से एक की पदेपल हो लिए कि जर्म तिति की कैसे मौजूद है तो उस पर सीमा का जवाब यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वो उसका उसकी तिथी निकल चुकी थी तो उसके बाद जो उसने रिन्यू कराया था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर सीमा ने बताया कि उस राटे से वो उसी बस के अंदर बैट कर पोख़ा से ग्रिटर नरडा तक कोची थी उस बस की पैटान करने की कोशिश सिपी आ रही है इसके अलावा जो प्रोफáil उसने अपना बेटे की जान बचाने की गुहार लगाई है यहां भी connection सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है परिजनों का कहनाएं कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूज यह है कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए UPATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UPATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्छारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समर्च करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल करना पातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फर्राटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक कि पूश्टाच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया में सीधे उनका रुकरते जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब एटीएस ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिल्ली एंस्यार में रहने वाले ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसेंट भी उसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं रहा था कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आच क्रोस चेक किया जा रहे है उसके बयान फिर से दर्च किया जा रहे है साथ ही उसने पूछता च की दौरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो कि दिल्ली एंसियार के रहने वाले हैं, अब ये कौन लोग है, उनकी डिटेल उससे पूछताज के दौरान पता की जा रही है, ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जाना जासे कि आखिरकार की सिलसले में, सीमा इंसे लगातार संपर्ख में थी, इसके अलावा सीमा का जो फोन था, जो सीमा ने तोड़कर बॉर्डर के पास फैका था, उस फोन की भी डिटेल पुलिस के पास आ गई है, और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी, वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौजूद है, और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूश्ताच की दा रही है जी। की कही ना कही सीमा गुमरा करने कोशिक कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विराधबास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है। उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं सुत्रों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वह कुछ होड़ नाम बताती है फिर कुछ होड़ नाम बताती है तो यहीं कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते हैं पुलिस की जाज का जारा है और बढ़ रहा है और आगे भी पूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे संयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए एक और शुकाने वाली बात ये कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा फर्राटे से अंग्रेजी ब जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा अब इस नहीं आती है तो यहां पर यहां पर हम तो चालिशान के होगा हम पर तुट नहीं है इसमें कुछ सवाल उठ रहे हैं तो यहां जैसे हैं आप पर इस निशान किस कीज़ के है तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए कराई माणा पर शादी करें शादी कोई प्रूफ अपके पास यह को है जब देखिन दिस्तानी है उसकी नागरिटा यहां है यह उसकी पत्री है करेंसे यह gefis ce इया वर्थिक में है शारा है यहां में आप इनके पास नागरिटा नहीं है पाकित्तन ने अपको विश्थाति कर दिया गलिगना शुनिख पास अंप रिधाए दितनकी है जाकी एक सादी का एक कोई पोटो किया है पोलारख। और पुलिस जाज रचाजेजन्सी कल काटमांडू जाहीं लिए कि इस मंद्र में आपकी सादी हई है exist इसे से पंडीजी कराही ही यहें वह भजी कहदे कि हमे इनके सादी किराई इचिने से Series पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खिलाफ दर्ज एफ आई आर की कॉपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी एफ आई आर हर्याना के वलबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो एफ आई आर की कॉपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे है चार जुलाई को ये एफ आई आर सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी 13 माई की रात यमोना एक्स्प्रस वे पर उत्री थी सीमा एफ आर में सीमा हैदर की एंटरी का पूरा रूट भी लिका हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्मों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मोबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के बारे में और क्या-कया मिला है कुल शे पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं चार जंब प्रमार पत्र क्यूंकि चार बच्चे है सीमा के चार a एक परिवार रेजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है। अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है। सीवा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है। विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है। और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है। सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है। सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है। हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं। जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया। सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं। कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास, ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी, शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर. चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बेयां दर्च किये हों, तो तमाम इवेडेंसे खटा किये गए और उसके बाद ही पुलिस का शक जो है, वो सीमा के ओपर गहराया है, और यहीं वज़ा है कि अब जहांच एटियस को सौपी गई है, इसके अलाव अगर बात करें इस F.I.R. की तो F.I.R. में सबसे महत पूँब आती है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो नेपाल आई थी और नेपाल में सचीन से उसकी मलाकात हुई थी, उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काट चुखरा से बस पकड़कर सचीन के साथ वो ग्रेटर नुड़ा तक पहुची है, तो पहले वो क्यों आई, पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुची थी, तो ये वो तमाम सवाल है, उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने सीमा पर एक और खुलासा हुआ है, सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है, भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है, ये बाद भी सीमा ने बताई है, तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजनसी कल काटमांडू जाहें इस मंदर में आपकी साधी हुई है, क्या महां फोटो बगरा किजे से, जिन पंडी जी ने साधी कराई की वो हैं, वो पंडी जी कह देंगे कि हमने इंकी साधी कराई है, बताईए, कह देंगे वो पंडी जी? क्यों जी करें, इस मंदर में आपकी साधी कर आपकी साधी कराई है, जाच शाधी करणा है आपकीको बतारे जाच यह साधी हुई पार हुथ कराई हरा इन पहुए है? तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने कहा है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने कहा था तो सभी देगे आप मैंने क्या कहा था पुलिस तो बच्चे तो अपने आए था ना बच्चे तो पहले राब अके लिए आई थी थी पच्चे कि एक साई धी पाले बच्चे किसा है तो बच्चे कि अचे कि एस तточार इंक quedar है आई शटीय भाई खितना है ऍाई हमुआ है हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्रूजिव दस्ता वेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वें जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वें विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई निये बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंड है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखें बात कीज़ाए तो ATS की जाच का दैरा इस मामने में बढ़ता चला जारा है उस शक का दैरा भी बढ़ता चला जा रही है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि यो पाँच मी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहाँ पर पहुँची तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुम्रा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जाँच का दायरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेक tubing हिंदूस्तान तक जाँच पहुँच चुकी है कि बिल्कुल देखिए जाँच एजंसियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए भीजा गया पूरा डिटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीम पार प्रेम प्रसंग का नजर आ रहा है कि डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाँच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखिये सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है यह तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पृता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लान को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खमर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है जिकल कुल देखें सीमा एदर से कल्पी आड़ गए पूस्ताच वी आच पूस्ताच चल रही है इस वक्त सेक्टर 51 नोडा के अंदर जो एटीयस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलावा जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जा रही है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात कुलिप के सामने पेशिया चाहे वो उसका अपना पाकिस्तानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाव जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाप किये जा रहे हैं दो पासपोर्ट सीमा के पास मिले हैं जिनके अलग अलग नंबर है जब उसके पुछताच की गए जो तो तो तुसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुकता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर सीमा ने बताया कि उस रास्ते से वो उसी बस के अंदर बैठ कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस बस की पैचान करने की कोशिश नी जा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल की इसको दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है ताथ इसको फोरेंसी के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रीमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादीश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लत्पत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मा ने मदद की गुहार लगाई वही एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये उनका बेटा है वो किसी महिला के साथ में भार चला गया है और अब उसको वहां से नहीं आने दिया जा रहा है इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन स्टीम को दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग निउस गया है कि सीमा हैदर से यूपी एटियस की पूश्टाच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली एंसियार के लोगों से किया था संपर्क एटियस की पूश्टाच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटियस की टीम पूश्टाच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूश्टाच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी-एटियस की पूश्टाच में ये बड़ी बात सामने आई है यूपी-एटियस पूश्टाच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूश्टाच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटियस ने सवाल इस बारे में पूशा तो और एटियस की पूश्टाच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से एटियस भी हैरान रह गई है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे एटियस हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे एटियस पूछतात में जो बड़े खुलासे अभी तक हुए जल्दी से आपको एक एक करके आप डेट समझे देते है सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे है जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कुशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चौकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहीयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया में सीधे उनका रुकरते है जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिलकुल देखे सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आठ घंटे तक एटियस ने पूश्टाच की आज फिर उनसे पूश्टाच की जा रही है कल जो पूश्टाच की गई दरसल उस पूश्टाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द चीती तो उसके ब्यान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आज क्रोस चेक किया जा रहे हैं उसके ब्यान फिर से दर्च किया जा रहे हैं साथ ही उसने पूश्टाच की दौरान यह भी बताई कि इससे पहले वह इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क म झाले थी इसके अलावा सीवा का जो फॉन था जोसी मा ने तोड कर बॉर्टर के पास प्हेका था उस फॉन की बी डिटेल पले पलिस के पास आ गही है और उस डिटेल जो और दिलीड की थी वह चैट के पास मौझ तो है और उनकोking सामने रखके कर सीमा से पूश्टाच कि हुए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है पूश्टाच होगी तो आज भी लगाता है सीमा से पूश्टाच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पूलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही है और जो इंटर्व्यू उसने मीडिया को दिये हैं वो भी पूलिस ने देखे हैं वो भी सीमा को दिखाई गई है तो यानि कि जहां जहां पुलीस को सद्धे हो रहा है उसके अढ़ारपर लगातार सीमा से पूस्टाच की जा रही है और साथ ही सीमा से ये बी बात जाने कोशिश की जा रही है कि अखिरकार वो कब से सचिद के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वह कुछ होग नाम बताती है फिर कुछ होग नाम बताती है तो यहीं कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का जा रहा है और बढ़ रहा है और आगे भी फूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहे हैंगा देखिए एक और चौकाने वाली बात ये कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा इंग्री नहीं आती है। तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंगलिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काठमांडवाली सादी की ये खोई फोटो बज़रा है क्या किसा तुछी के आदाव पर आपको भारत की नावर्टी की नावर्टी की अब ही जाएगे मिल सकती है ज़िए सोटो भी हो तो शादी को कोई प्रूफ है अपके पास ये सुनियो रहा कि ये सी क मात पूफ ही जंती के वायर्टी के पास नागर्टा नहीं है पाकिस्ण पास बहुआ हए लेकिन इसकी पास नागर्टा मंहींicie slope the आप पर यदि एक साधी का एक कोई पोटो है कोई पोटो अगी पुले जाज एजंसी कल काथ मानु जाहें गी इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजेते जिन पंडीजी ने साधी कीपी कराई थी वो हैं और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खलाफ दर्ज एफायार की कॉपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी एफायार हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो एफायार की कॉपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की 13 पनों की एफायार सामने आई है एफायार में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस एफायार में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो एफायार दर्श की कई थी उस एफायार की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है कि देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दारे में हैं और क्या क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मुबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मुबाइल फोन टूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो कैस सीवा के पास से मिला है अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है सीवा से कई इसे सवाल है जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई है सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्श किया ता उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके लावस पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसीज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसीज हो चाहे वो फिर वोहाँ से जुडें लोगों के बयान दर्च किये हों तो तमाम इविडेंसीज इखटा किये गए और उसके बाद ही पलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ाए कि अब जहाँ चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस F.I.R. की तो F.I.R. में सबसे महत पूँँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो ग्रेटर नोड़ा तक पहुची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुँची थी तो यह वो तमाम सवाल है उससे पूछे जाथ जारहे है इनके जवाब कि आखिरकार जब मार्च महीने में हिंदुस्तान नानी की प्लानिंग थी बच्चों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जबाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता ज़ा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल म मुझे पास जाएंगी से मंदर में आपकी साधी ख्राए ऐसे जिन पंडी जी ने साधी की तराई की वो हैं, वो पंडी जी कह देंगे कि हमने उंकी साधी कराई, बताईए, कह देंगे वो पंडी जी, हैं? जी कहां अब कर दाई ओडी जी कहा दाई आण। जी कहां हो पंडी जी कहां हैं, ऑप्ता हैं दिल वो पंडी जी कहां हैं? तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है यह सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाइ नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सौटेला भाई है फुलिस आई थी और आपने कहा था तो दो देंगे आप बच्चे तो पर साथ नहीं आए था ना बच्चे तो पहले राप अके लिए थे सब्सक्राइब आथ? बच्ची ज progress? वप्स Wireka माईप थैसब दाइब परका से सबस्चाहेप इसेदू जश्मची के आए हैसे यदिख का सबस्क्राइब ए chem Michigan पर एकी ना में सबस्क्राइब आएगा दाउ नást बाइब TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जूड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वे हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वे विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई निये बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजन्ड है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखें बात कीजाए तो ATS की जाच का दैरा इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दैरा भी बढ़ता चला जा रहा है यानि कि अगर पांचवी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहां पर पहुंची तो कहीं न कहीं या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुम्रा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया, वो भी नहीं बता पा रही है, वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है, जाँच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाँच पहुंच चुकी है और लगातार पुलिस जो है इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर दिखा रहे है। उस चैट को डिलीट किया है। उतरप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया। पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई। युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया, फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई। इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बुलाया। अब चार दिन पहले जूली ने खून से लत्पत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा। परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है। अजे की मा ने मदद की गुहार लगाई। वही एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये। उनका बेटा है वो किसी महिला के साथ में भार चला गया है और अब उसको वहां से नहीं आने दिया जा रहा है। इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वह महिला कौन थी। तीवी नाइन भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है। सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है। ये तमाम जानकारिया एटिएस की पूस्टाच के बाद सामने आई है। एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है। और आप देखिए कि तमाम इंफोमेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद एटिएस समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसी लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुता से पूस्टाच कर रही है। और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने ही साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है। पिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखदा करने की कोशश त्माम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशश जो पूरी कहानी सीमा के जर्ये अभी तक ऐजेंसीज को बताय गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर, साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एगेंसियों को शक है कि ये ISI की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए है हमारे सबवादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है जीते है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है पाकिस्तानी आइडिन्टिटी काड़ हो जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास एक ही नाम से एक ही पदेपन हो लिए कि जरम तिति की कैसे मौजूद है तो उस पर सीमा का जवाब ये था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वो उसका उसकी तिति निकल चुकी थी तो उसके बाद जो उसने रिम्यू कराया था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर सीमा ने बताया कि उस राक्ते से वो उसी बस के अंदर बैठ कर पोखरा से ग्रेटर जो प्रोफाइल को सर्च किया गया है जा विटी जो पूछता चोरी उसमें और चौकाने वाले खुलासे हो सकते सीमा वाले को ले करके यहां भी connection सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है परिजनों का कैनाए कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूस गया है कि सीमा हैदर से UPATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन्च से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए UPATS की पूछताच में यह बड़ी बात सामने आई है UPATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली एंसियार में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समर्च करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बहुत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच के दोरान फर्राटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बहुत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूछताच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया में सीधे उनका रुकरते जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब एटीएस ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिल्ली एंस्यार में रहने वाले ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसे फराटेदार तरीके से पढ़े और एसेंट भी उसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं रहा था कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी उसके बियान कल दर्श किया गए एक बार फिर से उसका आच क्रोस चेक hill किया जा रहा है उसके बियान फिर से दर्श किया जा रहे है की आकिरकार की सिल्सले में सीमा इनसे लगातर संपर्ख में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की जा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफतर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका भी रुख करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या A सीमा से पूस्ताच की जा रही हैं किसी घुबति स्तान पर पूलिस qualify को लग रही है कि कहीना कहीं सीमा में विरादवास नजर आता हूँ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले कुछ도ar बात कर रही ती हैं घुझ और इंटर्यों मीडिया को दि ने रही है फो भी पूलिस ने द इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी, क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है, हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है, लेकिन कहीं न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है, कभी वह कुछ नाम बताती है, तो कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जिसके चलते हैं पुलिस की जाजक दे रहा है, और बढ़ रहा है। सीमा से जो हमारे संयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेंगा देखिए एक और शुकाने वाली बात ये कि टीविनाइन भारत वर्श के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा फर्राटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का पांच वी तक पड़ी वी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा इस नहीं आप इस नहीं आती है तो यहां पर यहां पर हम तो चालिश्वांगे होगे हम पर दूब तो सुना अपने सीमा का जवाब वो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए हाँ गाति रिखा में पात है लेकिन इनके पास नागलस नहीं हाँ पाकिस्तान ने आपके समय भिस्थातित कर दिया इस तमgas भारत पाएँ आप भारत की नागले से मिजिं़ी हो यह ना बुजे भारत ने पमदिने पापिस्तान पमदों गें? यह क्या क्या हम, आप पर यदि एक साधी का कोई पोटो है कोई पोटो है, कोई भापिस? अलागी पोलिस जांच एजनसी कल कात माधवू जाएंगी जिस मंदर में आपके साधी वीए पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्मों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को 4 मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमुल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने किसी वज़े से सीमा शक के दाएरे में हैं और क्या क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मॉबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मॉबाइल फोन टूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो सभी चीजों की जाच्ट इस वक चल रही है वही है चार जन्म प्रमार पत्र क्यूंकि चार बच्चेंख सीमा के चार वर्च स्टेफिकेट मिले है एक परिवार रेजिस्टरेशन सर्टिफिकेट जा मिला है अभी एकसर लगाटार पूच्षताज कर रही है सीवा कई उससे स् जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई है सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और IPC की धारा 120B के तहद भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉड़ा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दरश किया था उसके तरण बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा की बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके लावास पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसीज हो सकते थे होगें चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसीज़ हो चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बयान दर्ज के हो तो तुमाम इविडेंसीज इखटा कि ए गए और उसके बाद ही पुलिस का शक जो है नेपाल आई थी और नेपाल में सचीन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांग से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचीन से और उसके बाद व चार बच्चों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा by फोलिस जाफ यजैंसी कल काट AnimAL जाएगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महाँ फूट वगर्ड़ा किजे दहें बीजी ने साधी कीि सरा है वो पंडिजी कैदेंगे कि हमने इसकी साधी करा ई हूँ पाओंगे हैं, यहिए? पाओंदागे हैं? इंच है ना, आपको आपकाँ पाँ हैं कि बहागे हैं? नहीं से लिए सब्सक्राइव की हैं? यह दी अधिया ने कर दिया भागे हैं? यह रख मैरे तरह सो कह दिया… अटो कह रहा है ? तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का आए गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने कहा था तो सभी देगे आप मैंने क्या कहा था पुलिस तो बच्चे तो अपने आए था ना बच्चे तो पहले राब अके लिए आई थी है डाई बच्चे काइसे था इस भादा हरे थे आणाइ गजी ने कहा है तो नहीं अगली जाह रहा हूए मैसित काइस आई भाई देख भीज थे था पुल्सक्राइन कि कोई एक गरतानाहिं भाई पुल्स सवी पती था सब्सक्ताहिए था खे, मैने कोई भाई arc पाकिस्तान नहीं जाना है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्ता वेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वें जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वें विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी वी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरह से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है अब ख़ iemand जिए तो ATS की जाच का जारा इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दारा भी बढ़ता चला जा जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वह पाँचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कहीं न कहीं संदे और बड़ा, उसके अलावा उसके पास तो डोकुमेंट्स मिले, वो संदे के एक बड़ी वज़ा है, उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना, यानि कि अगर पांची पास है, तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी, और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहां पर पहुंची, तो कहीं न कहीं, या तो किसी ने साथ दिया, या फिर सीमा जो है, इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है, तो साथ किस ने दिया, वो भी नहीं बता पा रही है, वो भी नाम लगातार बदले जा रही है, तो इसी के चलते लगातार जो है, जाच का दाएरह बढ़ता चला जा रहा है, नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाच पहुंच चुकी है, और लगातार पूरिस इस मामले में कुछा जिसे की सीमा पर शग गहरा हो सके जिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की ती इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जांच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के मुरादाबाद में भी एक बाने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अज़े के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अज़े को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लत्पत अज़े का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहनाए की जूली पैसे की डेमांड कर रही है अज़े की मान ने की जाच के आदेश दे दिया है और उसको वहां से नहीं आने दिया जा रहा है इस माम में की जाच है वो हमारी इंटेलिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं दे कि वो महिला कौन थी टीवी नाइन भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटेस की पूस्ताच के बाद सामने आ और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसी लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने ही साधारन इस लव स्टोडि को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीज को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए है हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है पागिस्तानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके लाओ जिए उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाप किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास A की नाम से A की पदेपलोली की जर्म तित्री की कैसे मौजूद है तो उस पर सीमा का जवाब ये था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वो उसकी तित्री निकल चुकी थी तो उसके बाद जो उसने रिन्यू कराया था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर्ट सीमा ने बताया कि उस रास्ते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस बस की पैटान करने की कोशिश नी जा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल की इसको दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है साथ इसको फॉरें सिक्टी के बाद देगा है उतर प्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी वहाने से अजे को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खोन से लतपत अजे का फोटो मुरादबाद मे उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस माम में की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीयस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखे बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटीयस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीयस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी-एटीयस की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है यूपी-एटीयस पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटीयस ने सवाल इस बारे में पूछा तो और एटीयस की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है सीमा है खुलासा है कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा है project अग्रेजी पढ़ती है सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूतर बता ता रहे हैं सीमा के जवाबों से एटीयस भी हैरान रह गई है तो देखिए एटीयस पूछताच कर रही है और पूश्ताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है, समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूश्ताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट समझ दे देते सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूचा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली एंसियार में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथी एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताज के दोरान फरराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूछताच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहियोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया में सीधे उनका रुक करते है क्या क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट गंटे तक ATS ने पूछाच की आज फिर उनसे पूछाच की जा रही है कल जो पूछाच की गई दरसल उस पूछाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसन्ट भी उसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं संपर्क में थी जो कि दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब यह कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछाच के दोरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जासे कि आखिरकार की सिलसले में सीमा इंसे लगातार संपर्क में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़ कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल पलीस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी एटीएस के पास मौजूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से प क्या ATS को अब और संदे हो गया सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है। पूलिस ने देखे हैं वह भी सीमा को दिखाई गई हैं तो यानि कि जहाँ जहां पूलिस को सदे हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूस्ताच की जा रही है। पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का जारा है और बढ़ रहा है और आगे भी फूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे है विवेक और जीत अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए ए आप ही सोचिए क्या कोई 5 दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ती सीमा जो कह रहे है कि सिर्फ 5वी तक ही वो पड़ी आपांच वी तक पड़ी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा लिए इगली नहीं आती है? तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंगलिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काठमांडू वाली शादी कोई फोटो बज़रा है क्या किसा तुछी के आदार पर आपको भारत की ना जोगी ताभी जाएगे जाएगे मिल सकती है ज़िस हो तो भी हो तो शादी कोई कोई प्रूफ है आपके पास और ना स्कीन कोई हो रही है उसकी नागरिता यहां है यह उची पत्यरा जाए ये पेक पास विस्थाति कर दिया निकाल दिया इसमया फिलाल जिस्टा तो पापिशका हैं। आप भारत की नागरे से ही हो। नो मैं भारत की फोल्थ 파ट में काल से तो जहीं है। आपपर यदी एक साधी का कोईपक नुटा कोईपक रता है। कोईपर फोटो है। जिन पंडीजी ने साधी की पी तराई की वो हैं? वो पंडीजी कह देंगे कि हाँ हमने इनकी साधी करा ये? बताईए, कह देंगे वो पंडीजी? ना और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी ख़बर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खलाफ दर्ज फाई आर की कॉपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी फाई आर हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो फाई आर की कॉपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पनों की एफ़ाई आर सामने आई है एफ़ाई आर में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाईज बताएंगे कि इस एफ़ाई आर में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो एफ़ाई आर दर्श की कई थी उस एफ़ाई आर की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को चार मुबाईल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है कि देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से ही आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मुबाइल की हालत क्या थी? एक ढूटा हुआ मुबाइल फोन पास सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शकक के दायरे में और क्या क्या मिल है घुल छह? पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं, पुलिस को, तीन आधार कार्ट भी मिले हैं, मुवाइल फोन की भी जाज की जा रही है, जिसमें से एक मुवाइल फोन टूटा हुआ मिला था, डेटा डिलीटेड थ साथ ही आपको बताते हैं कि F.I.R. में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये F.I.R. दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कॉपी में हर्याणा के वलबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन साधी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर थाबिद करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि जहां चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ फाइयर की तो एफ फाइयर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बियान के अंदर बताई कि इससे पहले भ बाद वह वापस पाकिस्तान लोड़ के ती और इस बार फिर मई के अंदर वह वापस आई पोकरा और उसके बाद फिर पोकरा से बस पकड़कर सचीन के साथ वह ग्रेटर नवड़ा तक पहुची है तो पहले वह क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जो रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहिएगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बात भ बात चुका है ये व मैं रखाशन वे शादी कीप ही वह है है वो पंडिजी केह देंगे हमने उनकी साधी कराई है बतागिये केह देंगे वो पंडिजी है अब बावार आफ ते चिसला अफ़िए ते किसलो ने सकता है तो सब्सक्राइब करता है विए अब इखाए तो अब निकाता है तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई बच्चे तो पे साथ नहीं आये थे ना बच्चे तो पहले राप अके लिए थी तो बच्चे क्या से आए थे बच्चे क्या से थे थे ना के से बच्चे तो पहले हैं? जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जूड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वे हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वे विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजन्ड है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखें बात कीजाए तो ATS की जाच का दैरा इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दैरा भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पांचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कही ना कई संधे और बड़ा उसके अलावा उसके पास तो डोकुमेंट्स मिले वो संधे के एक बड़ी वज़ा है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांचवी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे अपनी बुक कराई और यहां पर पहुंची तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जाँच का दायरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाच पहुंच चुकी है और लगातार पुलिस जो है इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर दिखा रहे हैं लेकिं जितेंदर जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डिलीट किया गया है आपने बताया कि कई एसी जो जानकारियां हैं वो आप वाटसेप चैट से लेकर के रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जाँच एजनसियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे ने सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वोस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए भेजा गया पूरा डेटा रिट्रिव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा के उपर संदे जादा गहराया है मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उतरप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अज़े के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लोट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अज़े को बंगलादेश बलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लथपत अज़े का फोटो मुरादाबाद में उनके परेजनों को भेजा परेजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वही SSP मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वह महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारीया एटेस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशनस सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद एटेस समेट तमाम केंदरि एजेंसिया और स्टेट एजेंसिजिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचन और उसके प्ता से पूस्ताच कर रही है और यह जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोरी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा इजेंस्यू को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए है हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है जी बिल्कुल देखें सीमा एदर से कल्पी आट जिनके पूस्ता चुई आज की लिए सीमा की पूस्ता जिस से चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोडा के अंदर जो एटियस का दस्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलावा जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा के अइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात कुलिप के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकितानी अइडेंटिटी कार्ड हो एक जारे उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल ज소, जाप किये जारे है जिनके अलगलग नम्बर है जब उसके पूछताच की गए जह एक की नाम चे एक ही पते पनोले की जरम तितिटी की कैसे मौजूभ है तो उस पर सीमा का जवाव यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है, उसकी तिथी निल चुकी थी, तो उसके बाद जो उसने रिन्यू कराया था, वो दूसरा पासपोर्ट है. जो टमाम बाते अब तक सीमा ने बताई हैं, उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है। सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये उनका बेटा है वो किसी महिला के साथ में भार चला गया है और अब उसको वहाँ से नहीं आने दिया जा रहा है इस मामले की जाच है वो हमारी इंट्रिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं दे कि वो महिला कौन थी Breaking News यह कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखे बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहल और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे है सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉंटाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था यह सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी यह है कि दिली NCR में रहने वाले लो लोगों से कॉंटाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में यह बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो यह कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज द पूछताच के दौरान फर्राटेदार अंग्रेजी पढ़ी है यह बेहत चौकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक कि पूछताच में यह चौकाने वाले खुलासे हुए हैं सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया में सीधे उनकारू करते हैं जितेंद्र क्या-क्या खुलासे हुए हैं चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिल्ली NCR में रहने वाले लोगों से कॉंट्राक्ट करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फर्राटेदार पढ़ लेती है सीमा यह तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फर्राटेदार तरीके से पढ़े और एसन्ट भी उसका अच्छा था यानिकि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नहीं इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और इस साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी तो उसके बयान कल दर्च किया गए एक बार फिर से उसको आच क्रोस चेक किया जा रहा है उसके बयान फिर से दर्च चैका हुची पूर्डर के प्रच क्या जासे कि जाना जासे कि आखिरकर किसी सिल्सले में सीमा इससे लगातार संपक्न से इसके इसके अलावा सीमा का जो फठा कर बॉर्ड कि अगही है और वे Patri Hill विवी से योगी भी जुड़ गया है उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे हुए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूशताच होगी क आपडेट हैं बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबन आठ गंते तक पूशताच हुई तो आज भी लगाता है सीमा से पूशताच की जा रही है किसी गुपनिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमराह करने कोश्च कर रही है क्योंकि उसके बया यह लगाता है सीमा से पूश्ताच की जा रही है और साथ ही सीमा से यह भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कब से सच्चीलन के परिवार फिर कुछ और नाम बताती है तो यहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का जारा है और बढ़ रहा है और आगे भी पूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे है विवेक और ज सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा अजय आए यहां पर यहां पर है तो हम तो चालिश्टान के हो गया हम पर दूँए अच्छा इसमें कुछ तुछ सवाल दूट रहे था वो यह अब जैसे हाथ पर निजिशान किसी इट के है तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंगलिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काठमांडु वाली सादी की ये कोई फोटो बजयरा है क्या किसा तुछी के आदाउप पर आपको भारती ना जोगी ताभी जाएगे जाएगे मिल सकती है ज़िए फोटो भी हो तो शादी को कोई प्रूफ है अपके पास से लिए फोटो वर्शी प्रफीव ये यहां है युँचि पत्मी है जो इनके पास नागरितावन है पाकिस्ताल नहीं- figured जिसनेया फिलाल जिस्तात पार्चात रहां आप भारत में नागरे करने ही हो ख्राइप भारत की इसरेखि-अधर कोई करहेंगे जिस मंदर में आपकी सादी वही है लो क्या है आप एब सब्सक्राइब कोई पोटो है कोई पर दॉट काब है यह पोटो पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की एफ़ायार सामने आई है एफ़ायार में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस एफ़ायार में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो एफ़ायार दर्श की कई थी उस एफ़ायार की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है कि देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के बाइरे में, और क्या-क्या मिला है, कुल 6 पासपोट, सीमा के पास से मिले है पुलिस को, तीन आधार कार्ट भी मिले है, मुबाइल फोन की भी जाज की जा रहे हैं, जिसमें से एक मुबाइल फोन टूटा हुआ मिला था, डेटा डिलीटेड था, दो वीडियो भी दो वीडियो कैसेट भी मिले है सीमा के पास से सीमा एदर के पास से और इन सभी चीजों की जाच इस वक चल रही है वही चार जन्म प्रमाण पत्र क्यूंकि चार बच्चे हैं सीमा के चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं एक परिवार रेजिस्ट्रेशन सर क्या बाते सामने आई है, सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये F.I.R. दर्ज है, जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है, इस F.I.R. की कॉपी में हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद सीमा मीडिया के सामने भी आई, यह पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर, सचिन और नेतरपाल का जिक्र है, पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेथ होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने पब जी गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका र पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक्त गहराता जा रहा है सीमा के ऊपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्च किया तो उसके तुरंद बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दिये उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके लावसपंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे ते उन तमाम जगायों से जो इविडाइनसीज हो सकते थे वो क्लैक्ट किये गए चाहे वो इलेक्ट्वनिक इविडेंसीज हो चाहे हो है से जुडए लोगों के बयान दर्च किये हो तो तो तमाम evidences खटा किये गए और उसके बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि जहां चेटीएस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस F.I.R. की तो F.I.R. में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने आपने बियान के अंदर बताए थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचीन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचीन के साथ वो ग्रेटर नोड़ा तक प तो यह वो तमाम सवाल है, उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब, क्या आखिरकार जब वो मार्च महीने में प्लानिंग चार बच्छो को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है, और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जा हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए, टीवे 9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है, सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है, भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है, ये बाद भी सीमा ने बताई है, तो आपको सुना पंदीजी कह देंगे कि हमने में इंगी सांधी करॉं हाई? तो ये? कहदेंगी पंदीजी? अ हं? सिथस्ञ जाने सबाथ किया आप एच जाती निसे nawar हमें चयासी नहीं हुआ हखो और शेकां आप तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सौतेला भाई है हुआई टीवी नाइन के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाऊं अलग हो सकते हैं हम और आप सचन को जोड़ का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्ता वेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वे हैं कि ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वें विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलान अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई निये बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संडे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर कि सीमा एक पाकिस्तानी एजेंड है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोलमोल जबाब दे रही है देखें बात किजाए तो ATS की जाच का जायरा इस मामने में बढ़ता चला जारा है पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हंद्सतान में आ जाना यानि कि अगर पाँची पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहाँ पर पहुंची तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुम्रा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जांच का दाइरा बढ़ता चला जा रह वो आप WhatsApp चाट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे ने सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में अंदे जादे घ्राया है लेकिन जो सुस्पेंस बना हुआ है सीमा को लेकर के मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खुन से लत्पत अजे का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजणों को भेजा परिजणों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की वहीं SSP मुरादबाद ने मामले की जहांच के आदेश दे दिये TV9 भारतवर्ष पर देखे सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोमिशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है पूस्ताच कर रही है और यह जानने की कोशिश कर रही है कि जितने इस साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है, इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लान को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर, साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खमर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सबवादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है अगितानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके लाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाप किये जा रहे हैं दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अज़े के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अज़े को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लत्पत अज़े का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अज़े की मा ने मदद की गुहार लगाई वही एससपी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये उनका बेटा है वो किसी महिला के साथ में भार चला गया है और अब उसको वहां से नहीं आने दिया जा रहा है इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन स्टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गया है कि सीमा हैदर से यूपी एटियस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखे बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली एंसियार के लोगों से किया था संपर्क एटियस की पूछताच में हर सवाल नपाटूला जवाब दे रही है सीमा तो देखिये एटियस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए लेकिन अलग-लग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूश्टाच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉंटाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूश्टाच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूश्टाच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूश्टाच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूशा तो और ATS की पूश्टाच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्छारण भी अच्छा है ये सूतर बता सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूश्टाच कर रही है और पूश्टाच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नही है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूश्टाच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आप डेट सम जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने contact किया तो सीमा ने कहा है कि हां कुछ लोगों से समपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है, जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉंटाक किया था सीमा ने, ATS पूश्तास में ये बड़ा खुलासा हुआ है, एक और जो जानकारी है वो ये, कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर, सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है, साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है, क् हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है, सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पड़ी है, ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है, सीमा के अंग्रेजी उचा बतार नजर बनाया, मैं सीधे उनका रुकरते जितेंद्र, क्या-क्या खुला से हुए है, चोकाने वाली कई बाते सामने आई है, सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिल्ली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्ट पूछाच की जा रही है, कल जो पूछाच की गई, दरसल उस पूछाच के दोरान ना सिर्व सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए, जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसन्ट भी उसका अच्छा था, यानि कि कहीं से लग नहीं रहाता कि उ पूछाच की दोरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी, जो कि दिली एंसियार के रहने वाले हैं, अब ये कौन लोग हैं, उनकी डिटेल उससे पूछाच के दोरान पता की जा रही है, ताकि उन लोगों से भी आ और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछाच की जा रही है जी, ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए, ATS दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया, उनका भी रुक करते हैं, विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से, और सीमा में हर सवाल का जो नप सीमा से पूछाच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमराह करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ, दिखाई दे रहा है, क्योंकि पहले कुछ और बात कर रही थी और अब कि जारी है कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी, इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी, क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निक होके निकलना है, हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हु सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे है, विवेक और जीत अंदर बारे साथ आप जुड़े रहे हैंगा, देखिए, एक और चौकाने वाली बात यह है कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा, फर्राटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का र पड़ी भी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है, सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा? अब जैसे हाथ में इस निशान किसी सीच के है? तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई? उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए करने शादी के पैसे शादी कोई फोटो बजरा है क्या किसा तो तसी के आदाव पर आपको भारत की नादोब की अदेगा सै जो सोटों भी होटों तो छादी को कोई प्रूफ है आपके पास पाकिस्तान ने आवक का दिया क सटनी इना निकाली से से फुनार विष长 इने आ पाउर पाक्रस पांगरेंिसकर कर संदूर। ना में जिए भारत के रहा है ना पापिशना कर रहा है ना क्या क्या हम आप यदि एक साधी का एक कोई पोटो है लागी पुलिस जाज एजंसी कल काटमानु जाएं निए इस मंदर में आपकी साधी हुई है और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है TV9 पर सीमा के खलाफ दर्ज FIR की कॉपी है 4 जुलाई को दर्ज की गई थी FIR हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो FIR की कॉपी है जो आप TV स्क्रीन पर देख रहे हैं सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की 13 पनों की FIR सामने आई है FIR में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस FIR में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो FIR दर्श की कई थी उस FIR की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोल मुल जवाब भी सीमा देती नज़र आई है कि देखिए ATS पूछताज में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि F.I.R. की जो कॉपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से नेपुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मॉबाइल फोन की भी जाच की जा रही है जिसंहें से एक नुबाइल फोन टूटा हुआ मिला था डेता डिली टथा दो वीडियो दो वीडीयो कैसेट भी मिले हैं सीमा के पास से और इन लोन छीजों की जाच इस वकषा में चार जन्म प्रमाण पत्रै कि summarize परिवार लिभि पिश्टर्रैशन से अभी बीसमा के पास से आप से अभी भी कहे ये सीवा से कई इसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहद भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दरश किया था उसके तरण बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा की बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके लावास पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से घूरे जो इधन सीिस हो सकते एकं वह कलागा किये गाए चाहे वह चाहे बात करें इस F.I.R. की तो इसके अलावा अगर बात करें सिपार में सबसे महत्बूँ बात यह है कि सीमा ने आपने बयान के अंदर बताए कि इस से पहले भी और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचीन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोकरा से बस पकड़कर सचीन के साथ वो greater nooda तक पहुची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब चार बच्चो को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजन्सी कल काटमांडू जाहें इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या वहाँ फोटो बगरा किजे से जिन पंडी जी ने साधी किती कराई की वो है वो पंडी जी कह देंगे कि हाँ हमने इंकी साधी कराई बताईए कह देंगे वो पंडी जी इस से गजए है आपकी साधी कराई के दिसी जाट आपकी नई जी आपको बताईे मेरी भाणी काल जी जाए है तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई पुलिस आई थी और आपने कहा था तो जब देगिया आप मैंने क्या कहा था हूं कि पुलिस तो बच्चे तो अपने आए था ना पर पहले रापके लिए आई थी था जब आए तो बच्चे के संगे का था ने वही वारा पुपता है और एक उसके आई पर दिर डॉआ है हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से मारे साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात की बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है एटीस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखे बात कीज़ा है तो एटीस की जाच का दारह इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दारह भी बढ़ता चला जा रहा है तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जांच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है वो आप वाटसेप चाट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके कि बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब उस सपेंस बना हुआ है सीमा को लेकर के उतरप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क पंगलादेश की रहने वाली जूलीफ फेसबुक पर प्यार के बाद मुरादबाद के रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रीमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादीश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लत्पत अजे का फोटो मुरादबाद मे उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं स्स्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये उनका बेटा है वो किसी महिला के साथ में भार चला गया है और अब उसको वहाँ से नहीं आने दिया जा रहा है इस मामले की जू जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी तीवी नाइन भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटेस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फॉमेशनस सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बात एटسمे तमाम केंदरी अजेंसिया और स्टेट अजींसी लगतार सीमा हैधर उसके पती सचिन और उसके पिता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसी को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा इजेंस्यू को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है जिगल कूल देखें सीमा है अदर से कल्बी आट जिनके पूस्ता चुई आज फिर सीमा की पूस्ता जिस से चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोडा के अंदर जो एटियस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलावा जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा के अइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात पुलिप के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकिस्तानी अइडेंटिटी कार्ड हो इसके लाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाप किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अग नंबर है जब उससे पूश्ताच की गई जो तूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है इसंयों गो सुर्शू हून अपर जिधा ना reflection कर्ण मिडि़ा के पूंद की जान वतिरा कि अभी ऐटेश की जो पूरशता चहूरी उस में और चुक आने फुलास हो सकते हैं मुरादबाद में इन अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी connection सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है परिजनों का कहनाएं कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूज यह है कि सीमा हैदर से UPATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए UPATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UPATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्छारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे देते सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली एंसियार में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली एंसियार में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथी एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पड़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूछताच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए हैं सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरता है जितेंद्र क क्या क्या खुलासे हुए हैं चौकाने वाली कई बातें सामने आई हैं सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदा पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी हिससे जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पोँची थी उसके बयान कल दर्च किया गए एक बार फिर से उसक प आइप सीदोरान ये भी बताई कि पूछताच की जा रही है जी तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चोखाने वाले खुलासे बूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गए सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है है वो भी सीमा को दिखाए गए है तो यानि कि जहां जहां पूलिस को सद्धे हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूछताच की जा रही है और साथ ही सीमा से यह भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कबसे सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निक होके निकलना है हर एक नाम जानने की पूलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कही पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का जारा है और बढ़ रहा है और आगे भी पूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे हैं विवेक और जित अंदर बारे साथ आप जुड़े देएगा देखिए एक और चोखाने वाली बात ये कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा फराटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का रियाक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ती सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा तो सुना अपने सीमा का जवाब को कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 कि स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए सबसे पास सबसे बाता है काठमांडो वाली शादी की फोटो बज़रा है क्या किसा तुछी के आधार पर आसको भारत की नाजोगी कभी जाएके मिलज़क्ती है याजि सोतों भी हो तो पर शादी को वोई-प्रूफ है आपके पास पाकिस्तान ने आपको विस्थापित कर दिया, निकाल दिया, इस तमया फिलाल विस्थापित पाचाहतानी, आप भारत की नागरिट नहीं हो और भारत ने कब्री कर रहा है ना पाकिस्तानी कर का रहा है अन पहते हैं ने का जढ़िखत रहा हैं इस पुलेट जहांच एजन्सी आपको काटमानुर जाहे है इस मंदर में आपकी साधी हुई है च्छा पंडी जी ने साधी कर आई कि वह है पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है कि देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी सही आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मुबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मुबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि Fon से जो देटा था वो डिलिट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दाइरे में है और क्या क्या मिला है कुल 6 पास्पोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मोबाइल फौन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फौन टूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी, दो वीडियो cassette भी मलें है, सीमा तर चीजों की जात इस वक चल रही है वहीं, चार ज़न्व थरमान पत्र, क्यूंकि चार बच्चे हैं, चार बेर्ट सर्टेफेकर्ट भी मिले हैं, अभी भी ATS लगाटार पूछताच कर रही है, सीवा से कई इसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई है सबसे पहले, 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वलबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में देखें जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्च किया ता उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दिये उसने जैसा कि बता है कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्ट्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वहां से जुड़े लोगों के बयान दर्च किये हों तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ाए कि अब जहां चेटियस को सौपी गई है इसके अलावा अगर बात करें इस F.I.R. की तो F.I.R. में सबसे पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो ग्रेटर न भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान मे आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलेस जाच एजन्सी कल काटमांडू जाहीं इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजे थे जिन पंडी जी ने साधी किराई थी वो हैं वो पंडी जी कह देंगे कि हमने इंकी साधी कराई है बताईए कह देंगे वो पंडी जी किस्टिशन के साधी कुलेड़ जी तो अगर टीजाच्वा ने दिए। इस मंदर में खुआज़ किता है फ्लिग जी आफिए। बढी जी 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 खुआज़ जागों आफार साधी है फ्लिग किता साधी कह फ्लिग किता है तो देखिए टीवी नाइन के सिटिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई है। तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई पुलिस आई थी और आपने कहा था, तो तभी देगिया, लेने क्या कहा था हूंगा, पुलिस से, ना बहुत बच्चे तो अपने था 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 ना, बच्चे तो पहले राप अके लिए आई थी, तो बच्चे कैसा है था था? तो बच्चे तो बच्चे तो बच्चे कैसा है, तो अके लिए था? तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है, पाकिस्तान नहीं जाना है, सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं, अलग हो सकते हैं हम, और अब सचिन को जोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है? तीवी नाइन के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी हैं, जानकारियां भी हैं जो लगातार हम आपको दे रहे हैं, मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं, जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं, विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा, मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही हैं कि सगा भाई नहीं है, बलकि सौतेला भाई है, अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है, सीमा से जुड़ी भी, क्या जो लोग इसकी जाच का जारा है, इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है, और शक का जारा है, क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था, कि वो पांच वी पास है, तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली, तो उससे कही ना कई संधे है, और बड़ा, उसके अलावा उसके पास जो मिले वो संदेह के एक बड़ी वजह है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल नेपाल से हिंदुस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांची पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहां पर नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाच पहुंच चुकी है और लगातार पूलिस जो है इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर चुक्ता है लेकि जितेंदर जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डिलीट किया गया है आपने बताया कि कई ऐसी जो जानकारिया है वो हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके जो बिल्कुल देखिए जाच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की ती इसके अलावा कुछ अन्या लोगों से भी उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फॉरेंसिक जाच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक यह खुलासा नहीं किया गया उतर प्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फॉमिशन सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुछताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुछता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसिस को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी ख़बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है पागितानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके लाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे हैं दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पास्पोर्ट सीमा के पास, एकी नाम से एकी पतिपनो लिये, कि जर्म तिती के कैसे मुझोंद है, तो उस पर सीमा का जवाब यह था, कि दरसल पहला जो पास्पोर्ट है, वो उसके पास्पोर्ट गुर्धाय आजनिता ती गुरू है, इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल की इसको दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है साथ इसको फॉरेंसिक्टी के बाद दिया आरे कि अभी ATS की जो पूछता चोरी उसमें और चौकाने वाले खुलासे हो सकते हैं सीमा हैदर को मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहारा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वह महिला पॉन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क एटीस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखें एटीस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे ह सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हा कुछ लोगों से संपर्क किया था यह सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी यह है कि दिली NCR में रहने वाले लो से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में यह बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो यह कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग क देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है यह बेहर चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा यह तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था क्योंक पूछाच की गई दरसल उस पूछाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसेंट भी उसका अच्छा था यानिकि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसक से पहले वह इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो की दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब यह कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछता अच के दोरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जाना ज टेल भी ATS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछता अच की दा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफतर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है पूछताच होगी तो आज भी लगाता है सीमा से पूछताच की जा रही है किसी गुप्त इस्तान पर और पूलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोश्च कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही है और जो इंटरव्यू उसने मीडिया को दिये हैं वो भी पूलिस ने देखे हैं वो भी सीमा को दिखाई गई है तो यानगि जहां जहां पुलिस को सद्दे हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूश्टाज की जा रही है और साथी सीमा से ये भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आखिलकार वो कब से सचिन के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदूस्तान आने में मदद की थी किया उसको किसी ने गाइड किया था की कैसे कैसे रूट से निकलना है हर एक नाम जानने की पुलिस कोईश talents में लगी हुई है लेकिन कहीना कहीं सुत्रों कहना है की सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वह कुछ होड़ नाम बताती है फिर कुछ होड़ नाम बताती है तो यहीं कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते हैं पुलिस की जाज का दे रहा है और बढ़ रहा है और आगे भी भूस्ताच हो सकती है सीमा से जो हमारे सयोगी अपडेट दे रहे है विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए एक और चौकाने वाली बात ये कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा फर्राटे से सर्फ पांचवी तक ही वो पड़िवी है पांचवी तक पड़िवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा इसे इसमें कुछ पूस्वाल गूठ रहे हैं तो यह कुछ निशान किसीज के है तो सुना अपने सीमा का जवाब वो कह रही है कि जब 5 दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंगलिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग उपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काजमांडवाली शादी कोई प्रूफ है अपके बाद साथ नागरिटा यहां है यूची पत्री है इनकितर में कभरत नहीं है लेकिन इनके पास नागरिटा नहीं है पाकिसनी आपको विस्थापित कर दिया निकाल दिया विस्त अम्है बआद खिरार्त विस्थापित पाकिस जाज एजन्सी कल काटमानु जाएंगी इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महाँ फोटो अगरा किजे से जिन पंडीजी में साधी कराई थी वह हैं वो पंडीजी कह देंगे क्या हमने उनकी साधी करा ही पताईए कह देंगे वो पंडीजी ना और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खिलाफ दर्ज फाई आर की कापी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी फाई आर हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो एफाई आर की कापी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं चार जुलाई को ये एफाई आर सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी 13 मई की राद यमुना एक्स्प्रेस वे पर उत्री थी सीमा एफाई आर में सीमा हैदर की एंट्री का पूरा रूट भी लिखा हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की 13 पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला पुलिस को चार मोबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दारे में हैं और क्या क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन टूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो सीमा के पास से और इन सबी चीजों की जाच इस वक्ध चल रही बहीं चार जय त्रमाण पत्र किउंकि चार बच्चे सीमा के चार बच केहरो सटीफिकेट विले हैं साथ ही आपको बताते हैं कि अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई है सबसे पहले, 4 जुलाई 2023 को F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये F.I.R. धर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कॉपी में हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्श किया था उसके तरण बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दियों उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वो फिर वहां से जुडें लोगों के बयान दर्च किये हों तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ाए कि अब जहांच ATS को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस F.I.R की तो F.I.R में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांग से सीधा काटमान्डू पहुँची और काटमान्डू से वेन के जरीयर सीधा पोक्रा आई थी और साटी पोक्रा के अंदर बाकाइदा उसने मौलकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़ कर सचिन के साथ वो greater nooda तक पहुची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कम चार बच्चों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुच गई भारत कई सवालों के गोलमुल जवाब दे रही है और सीमा पर से लिए शक भी गहराता जुआ रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने ब वो पंडिजी कहा ये हमने इंकिसादी करा है बता ये कह देंगे वो पंडिजी है है प्ले अ कि यार ना है अगा बंपा ने ये इनदेखिए लाए चुक माने खुलाइभा नी से लिए ने शादील ने सक्टानी रहें वो तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई बाइ नहीं बलके गुलाम हैधर का एक सौतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने कहा था इसे वह बच्चन लेकर पहले था ना बच्चे तो पहले रखे लिए आई थी तॉ बच्चे किसा जचा है तुट कर लगेस नद्रो कर ठेंज हो रहे हrywाओ धो खड़न अंग जो चाल कर दो कि सैव education कि वा जजित ओपर 플र्म पड़ जी आंगे क सब्ड़न कर दो हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है अब मुझे बारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा केती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओ अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है एटीस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है दिखें बात किजा है तो एटीस की जाच टारा इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोल ली तो उससे कईना कई संद्य है और बड़ा उसके अलावा उसके पास से डौकूमेट्स मिले। वो संदेगा एक बड़ी वज़ है। उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपल और नेपल से हंदुस्तान में आ जाना। यानि कि अगर पाच्वी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी। तो विन लगातार रही हैा तो इसी के चलते लगातार जो है जा chilा चा Google लो और लगातार पुलिस जो है इस मामने में कुछ पुकता सबूर दिशारे लेकिन जितेंदर जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डिलीट किया गया है आपने बताया कि कई ऐसी जो जानकारिया है वो वाटसेप चैट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्य से जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके जो बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की ती इसके अलावा कुछ अन्या लोगों से भी उसे ने चैट की ह हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जांच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिटरीव कर लिया गया है लेकिन अभी उतरप्रदेश के मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लतपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है यह तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस छवी स्टोडी को बताया जारा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है ख़िसनी आइडेंटियो काड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकरसे सौबड़ जाब किये जाए दो पासपोर्ट सीमा के बात ज्रू सीमा के पासहुए तो उसके बात जो सने रिम्यू करा आय था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को फुक्ता करने की कोशिश की जा रही है। यहां भी connection सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है। मुरादबाद में उनके परिजनों को भीजा। इस माम में की जो जाच है वो हमारी इंटलिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी। Breaking News यह है कि सीमा हैदर से UP ATS की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है। सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क। देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क। ATS की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए हैं लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा UP ATS पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौकाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुलास अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट समझ दे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछ पूछताच में जो बड़े खुलास है जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉंटाक की कोशिश की थी दिल्ली NCR में रहने वाले लोगों से कॉंटाक किया था सीमा ने ATS पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने साथ एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से एटियस भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सायोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया है मैं सीधे उनका रुक करता है जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉंटाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिलकुल देखे सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आठ घंटे तक एटीएस ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए जो उसके बियान कल दर्च किया गए एक बार फिर से उसको आज क्रोस चेक किया जा रहा है उसके बियान फिर से दर्च किया जा रहे है साथ ही उसने पूछताच की दरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो कि सीमा ने तोड़ कर बॉर्डर के पास फैका था, उस फोन की भी डिटेल पुलिस के पास आ गई है, और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी, वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौझूद है, और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की जा रही है, जी. ठीक है, जी तेंदर हमारे साथ देखिए, ATS दफतर से, विवेक हमारे से योगी भी जुड़ गया, उनका भी रुक करते हैं, विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से, और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है, कई चोखाने वाले खुलासे भूए ह हैं, क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर, आगे भी पूछताच होगी, क्या अपडेट है? तो यानि कि जहां जहां पूलिस को सद्दे हो रहा है, उसके अधार पर लगातार सीमा से पूछताच की जा रही है, और साथी सीमा से ये भी बात जाने कोशिश की जा रही है, कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी, इन लोगों ने उसकी सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है, कभी वो कुछ होड़ नाम बताती है, फिर कुछ होड़ नाम बताती है, तो यहीं न कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे जो है, और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जिसके चलते पुलिस की जाज का दे रहा है, और बढ़ रहा है, जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ती सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़िवी है अबे जेल में थी ना सब्सक्राइब तो इसमें कुछ कुछ सवाल दूट रहे हैं तो जैसे हाथ में निशान के सीज़ के है तो सुना अपने सीमा का जवाब वो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काजमांडवाली शादी कोई फोटो बजयरा है क्या किसा उसी के आदार पर आस्पू भारत की नागर्टी का भी जाएगे मिल सकती है ज़िए सोटो भी हो तो तो शादी कोई कोई प्रूफ है आपके पास विए जब आठी ने में अंगह minder है उसकी नागरिटा यहाँ है योसी पतभी है नहीं हैं, यह यह फार-पित, विस्टासि कोई नहीं है पाकिस्तान में आपको विस्ठादित कर दिया निकाल दिया समय आठ अछिना विस्टासित के भारत की नागरी में जिह हुँए विना चुब निना में भार्ट ने कब्रूद कर रहा हैं न पथिना ज़्ष रखर रहा है? यह क्या helps दी एक साधी का ऐस ऐस खौटो है? पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला पुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है कि देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी? एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि FN से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने, इसी वज़े से सीमा शक के दारे में है, और क्या क्या मिला है, कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को, 3 आधार कार्ड भी मिले हैं, मुबाइल फोन की भी जाच की जा रही है, जिसमें से एक मुबाइल फोन तूटा हुआ मिल जाफिङल था, देटा डिलीटेड था, 2 वीडِयो भी, 2 वीडियो कैसिट भी मिले हैं, सीमा के पास से, सीमा त्दर के पास से, और इन सभी चीज़ों की जाच इस वक चल रही है, चार जन्व प्रमाण पत्र, क्योंकि 4 बच्चे हैं, सीमा के चार बड़ सर्ट सर्टिफिक साथ ही आपको बताते हैं कि F.I.R. में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले चार जुलाई 2023 को F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभू पूरा में ये F.I.R. धर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कॉपी में हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्च किया ता उसके तरण बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दियों उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा सपंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो हो सकते थे हो क्लेक्ट किये गए चाहिए वह से जुड़े लोगों के बयान दर्ज किये हो तो तमाम इवेडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही प्लिस का शक जो है वह सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वजाए कि अब जहां चेटीयस को सौपी गई है इसके अला हिंदुस्तान और शारजां से सीधा काटमांडू पहुंची और काटमांडू से वेन के जरीय सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकायदा उसने मौल मुलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वह वापस पाकिस्तान लोड़ के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो ग्रेटर नोड़ा तक पोँची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पोँची थी तो यह वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनक खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा कि पूले से जाज़ेंसी कल काटमांडू जाइंगी इस मंदर में आपकी साधि हुई है कि वहाँ फूटो वगारा खिजेखे दे जिन्पंडी जी ने साधी किती तराई थी वो हैं आप पन्डे जी कहे देंगे कैben हो साथी कराइर बताइए के देंगे हो पन्डे जी तो होले साथी तो देखे टीवी नाइन के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं बल्कि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने कहा था तो इसा भी देखिया मैंने क्या कहा था हूं कर फुलिस को बहुत बहुत बढ़ी आई थी पंदो इसा रहे हां नहीं नहीं जड़ बैटने ले कर और हुए नहीं वार को हुआ सरा थी नहीं आई था संदू का दूए था नहीं पर शुनगे पहले कि दूए थाद बच्चितों पहले न은 आपके लिए था थे थे हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा के यह कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्रूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है एटीस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखें बात कीज़े तो एटीस की जाच का जारा है इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दैरा भी बढ़ता चला जा रहा है यानि कि अगर 5 पास है تو उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहांपर पहुची, तो कही न कहीं, या तो और तो किसी ने साथ दिया, या फिर सीमा जो है इस मामले में गुम्रा करने में लगी हुई है, त तक उसलाव नगी ह deciरा का डेटर डिलीट किया है नुक है कि इसी जो जानकारिां है वह आप वाटसब चैट से लेकरके रिट्राइबड है आप उससे हुझा कोई खुलसा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिससे की सीमा पर श्रम गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में ज जाँच जाँच एक मोबाद में अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नधसर आ रहा है उतर प्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं एससपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी काड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन ये इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आयी है जीटिन को देखे सीमा एदर से कलबी आट जिन के पूस्ताच है आज भी पूस्ताच जो चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोईडा के अंदर जो ATS का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाव जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्टाश की जारी है दरसल ये पूश्टाश सीमा के आइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकिस्ताश आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूश्टाश की गए जिनके दो पासपोर्ट सीमा के पास एक नाम से एकी पदेपल हो लिए कि जनम तिथी की कैसे मौजूद है तो उस पर सीमा का जवाब यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वो उसका उसकी तिथी निकल चुकी थी उस बस की पैटान करने की कोशिश निदा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना सोचल मीडिया प्रोफाइल की दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है साथ इसको फॉरें सिक्टी पास बीजारी कि अभी एटीस की जो पूछता चोरी उसमें और चोकाने वाले खुलासे हो सकते हैं सीमा हैदर को ले करके मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उतरप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वह महिला पौन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली NCR के लोगों से किया था संपर्क एटीस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे है सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले ल लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच कि दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहद चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैर करते हैं जी तेंद्र क्या-क्या खुला से हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग् गंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पड़े और एससे भी उसका अच्छ की जा रहे हैं साथ ही उसने पूछताच की दरान ये भी बताई कि इससे पहले वह इंदुस्तान के अंदर कैई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो की दिल्ली एंसियार के रहने वाले अब यह कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछताच के दौरान पता कि जा रही है त साथी जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की जा रही है जी ठीक है जी तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आट गेंटे तक पूछताच हुई तो आज भी लगाता है सीमा से पूछताच की जा रही है किसी गुप्त इस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कही सीमा गुमरा करने कोश्च कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विर साथी सीमा से पूछताच की जा रही है और साहथी सीमा से यह बी बात कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वह कब से सचिर के बरिवार वालों के संपर्क में टी इन लोगों ने उसकी हंदूस्तान आने में मदद की थी, क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है, हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है, लेकिन कहीं न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है, कभी वो कुछ होड़ नाम बताती है, फिर तोड़े रहिएगा, देखिए, एक और चौकाने वाली बात ये है कि TV9 भारतवर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा, फर्राटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का रियाक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना, ये का है सीमा ने, पांच दिन में अंग्रेजी बोलन जानती है, सुनाते हैं आपको, सीमा ने इस बारे में क्या कहा? तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है, कि जब पांच दिन वो जेल में थी, उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा, नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई, उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है, जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है, सबसे पहले ये सुनिए काजमांडवाली शादी कोई फोटो बजयरा है क्या किसा, उसकी के आदार पर आस्पू भारत की नाजोगी, कभी जाएगे, मिल सकती है ज़िए सोटो भी हो, तो इस शादी कोई कोई प्रूफ है आपके पास पाकिस्तानी है उसकी नागरिटा यहां है यह उसकी पत्ही है यह नहीं नहीं, यह नहीं, यह नहीं, यह नहीं, यह नहीं, यह नहीं, यह नहीं, लेकिन इनके पास नागरिटा नहीं था, पाकिस्तानी आपको विस्थातिक कर दिया, निकाल दिया, इस समया फिलाल विस्थ जोबी का बिंगोंगी कभूली दो घारख में कभूलगी ना में प्रखी युए में पर एप कर दो कर दो है लागी प्रख जांच एजशन्सी कल काटमांडू जाहीं निस मंदर में आपसी साधी हुई है क्या आप फोटो वगर ऐदे थे वह हैं पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला पुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि F.I.R की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मॉБाइल की हालत क्या थी एक ठूटा हुआ मॉबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहाँ ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दाइरे में हैं और क्या क्या मिला हैं खुल शह पासपूर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को Samolite को Dalit पुलिस को तीन आधार Karma ूच Rec रही है जिसमें से एक mobile phone तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीर था ज़् SUS सीवा के चार बर्च सर्टिफेकेट भी मिले हैं एक परिवार रेजिस्टेशन सर्टिफेकेट भी सीवा के पास से मिला है अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है सीवा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आप सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कॉपी में हर्याना के वलब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जाँ चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आई आर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो greater nooda तक पोँची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पोँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिंदुस्तान लानी की प्लानिंग थी सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजन्सी कल काटमांडू जाएं इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महाँ फोटो वगरा किजे थे जिन पंडी जी ने साधी किराई थी वो हैं वो पंडी जी कह देंगे कि हमने इंकी साधी कराई बताईए कह देंगे वो पंडी जी हैं अई फिल से तरह बार किया टा duyजाएं थे जाभा आप लाव बार किकर थांगे में प्रफीज जाइए वो भार किया बार किया थांगे ग्रत आपका आपको अगदें से इस मताइए जाए थांगे गदेंगे तरह जाएग करे आपके दूए तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सौतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सौतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने कहा था तूसे भी देगिया था। सिमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सिमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सिमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है एटीस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है और पाकिस्तान से नेपाल नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांचवी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी? और किस तरह से उसने टिकटे अपने बुख कराई और यहांपर पहुंची? तो कही न कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा इस मामने में गुरा ही ने लगी हूई है. तो साथ किस ने दिया, वो भी नहीं बता पा रही है, वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है, जाँच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाँच पहुंच चुकी है और लगातार पुलिस जो है इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर दिशारे लेकिन जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डिलीट किया गया है आपने बताया कि कई ऐसी जो जानकारिया है वो वाटसेप चैट से लेकर के वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए भीजा गया पूरा डिटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा के उपर संधे जादर घर आया है उतर प्रदेश के मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं एसेसपी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुक्ता करने की कोशिश तमाम डॉक्यमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग दस घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच चारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी ख़बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सबवादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जीटल को देखे सीमा है अदर से कल्बी आट जिनके पूस्ताच भी आज़ पूस्ताच उसे चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोडा के अंदर जो ATS का दफतर है वहां पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाओ जैसे सचिन के पिता है नेतर पाल वही होई पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा के अदेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दिगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकितानी आइडेंटिटी कार्ड हो इसके अलाओ जैसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूछताच की गए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास A की नाम से A की पदेपर लोली की जनम तिति की कैसे मौजूद है तो उस पर सीमा का जवाब यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वो उसका उसकी तिति निकल चुकी थी तो उसके बाद जो उसने रिन्यू कराया था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर्ट सीमा ने बताया कि उस राते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस उसे बस की पैसान करने की कोशिश नीजारी है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल को दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है धाने जो यारी कि अभी ATS की जो पूछता छोरी है जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहरा चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बांगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार वहीं SSP मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वह महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूज गया है कि सीमा हैदर से UP ATS की पूश्ताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सीमा तो देखिए ATS की टीम पूश्ताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछेगा है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूश्ताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए UPATS की पूश्ताच में ये बड़ी बात सामने आई है UPATS पूश्ताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूश्ताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूश्ताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उचारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूश्ताच कर रही है और पूश्ताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुलास है भी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट समदे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टैक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टैक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टैक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टैक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चौकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरत है जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसन्ट भी उसका अच्छा था यान कि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके के दोरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जाना जासे कि आखिरकार की सिल्सले में और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूश्टाच की जा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे से योगी भी जुड़ गये उनका भी रुक करते है विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबन 8 गंजे तक पूश्टाच हुई तो आज भी लगाता है सीमा से पूश्टाच की जा रही है किसी गुप्त स्थान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कही सीमा गुमरा करने कोश्च कर रही है उसके बयानों में विरादवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही और जो इंटर्वियू उसने मीडिया को दिये हैं वो भी पुलिस ने देखे हैं उसके अदार पर लगातार सीमा से पूस्ताच की जा रही है और साथ ही सीमा से ये भी बात जाने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है लेकिन कहीं न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है कभी वो कुछ होग नाम बताती है फिर कुछ होग नाम बताती है इस्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा फर्राटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का रियक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांचवी तक ही वो पड़ीवी है, पांचवी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है, सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा? जिसे आपको सवाल जो उट रहे हैं तो जैसे हाथ में इस निशान किसी के है तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब 5 दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंगलिश बोलना सीखा TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए कराई काजमानडवादी शादी कोई फोट बज़ेरा है क्या किसा अब शजी के आदार पर आस्पू भारत की नाज़गी नाज़गी अब ही जाएगे मिल सकती है यह जिस हो तो भी हो तो शादी कोई कोई प्रूफ है आपके पास है जब हो झाती ही जब के उसकी नागरिता यहां है यह उची पत्विन है उसकी नागरिता यह ज़िए पत्वासित पत्री wreck? लेकर कांदी इनके पास नागरिता नहीं डपे दिद हमादी है Sydald we पाकिस्था कि निकाल दियाaimer आप शिलाल जिस्टार्ट पर चाहता है। आप बहरत की नागरे के निज ही हो। ना भी जिए भारत की पुछवी कर खुबूल कभूलगी ना मिजिए भारत ने कभूल गर्हा है न पाजिस्ताइ कभूल कर गगूल जार क्या क्या हम। ओटे के पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है TV9 पर सीमा के खिलाफ दर्ज FIR की कॉपी है 4 जुलाई को दर्ज की गई थी FIR हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो FIR की कॉपी है जो आप TV स्क्रीन पर देख रहे हैं सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की 13 पन्नों की FIR सामने आई है FIR में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस FIR में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो FIR दर्श की कई थी उस FIR की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला पुलिस को 4 मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए है कई सवालों का गोल मुल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि F.I.R. की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मुबाइल की हालत क्या थी? एक ठूटा हुआ मुबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया मुबाइल फोन की भी जाच की जा रही है जिसमें से एक मुबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो कैसेट भी मिले है सीमा के पास से सीमा एदर के पास से और इन सभी चीजों की जाच इस वक चल रही है वही चार जन्म प्रमाण पत्र, क्योंकि चार बच्चे हैं सीमा के चार बच सर्टिफेकेट भी मिले हैं एक परिवार रजिस्ट्रेशन सर्टिफेकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है, सीवा से कई इसे सवाल है जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई है सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और IPC की धारा 120B के तहद भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिकर है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा केती है कि Пांट दिन में उसने जेल में इंग्लिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दरश किया था उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसीज हो सकते थे हो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसीज हो चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बयान दर्ज किये हों तो तमाम इविडेंसीज इखटा किये गए और उसके बाद ही प्लिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जहांच एटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आईर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताई कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो हिंदु नेपाल आई थी और नेपाल में सचीन से उसकी मुलाकात वी थी उस दोरान वो शारजां से सीधा काटमांडू पहुंची और काटमांडू से वेइन के जरियہ सीधा पोकरा आई थी और साधी पोकरा के आदर बकायदा उसने मुलाकात किती स सचीन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्थांे लोड़ के है तो ये वो तौमारज महीने में हिदूस्तान केوب और भौरर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जा रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बार भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा को फूले से जंसी कल काठवांडू जाएं इस मंदर में आपको शादी हुए है बहुआ फोटम अगरा करते से इंविह को तो मेरे निकालए है निया निकालगा? नीकालता, जॉए निया निकालका, जॉए निकालागा? तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का आए गुलाम हैदर का एक 103 भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है पुलिस आई थी और अपने तखा था उसा भी देगिया लेने क्या का पटाओंगे पुलिस से गाएथ ना ना बहुत बछे पर ने पर अपके लिए आई ती तुछ बच्चे काश से करा दो तुछ गई बढ़े? हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संडे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी वी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखे बात कीज़े तो ATS की जाच का जारा है इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का जारा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पांचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कहना कई संधय है और बड़ा उसके अलावा उसके पास सो डोकुमेंट्स मिले, वो संदे के एक बड़ी वजह है, उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना, यानि कि अगर पाँची पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने तिक् कर दाएरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जाच पहुंच चुकी है और पुल लगातार पुलिस जो है इस मामने में कुछ उक्ता सब्सक्राइब कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई कि खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके है जो बिल्कुल देखिए जाच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मॉबाइल से जो चैट उसने सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब उससे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और व सी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का धसर आ रहा है परेजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है यह तमाम जानकारिया एटियेस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद एटियेस समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जतनी साधारण की इस लव स्टोडि को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का شक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुख्ता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जिगल को देखें सीमा एदर से कल्बी आज़ गएंटेंटेंटें पूस्ताच वी आज़ पूस्ताच उससे चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोईडा के अंदर जो एटियस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाव जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा के आइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकितानी आइडेंटिटी कार्ड हो जो इसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे दो पासपोर्ट सीमा के बात जो से लिए टो तस ने रिन्यू करे था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है, उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है। कि गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लॉट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीयस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटीयस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीयस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी एटीयस की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है यूपी एटीयस पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटीयस ने सवाल इस बारे में पूछा तो और एटीयस की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्चारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से एटीयस भी हैरान रह गई है तो देखिए एटीयस पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुए जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट समझ दे देते सचिन से पहले भी बताय जा रहा है जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाइक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कांटाक किया था सीमा ने, एट इस सपुष्ठाच में यो बड़े खुलास हुएं वो आ आपको बता रहे हैं, जिसमें एक बड़ी बात ये, कि सकुछह लोगों से कांटाक की इनकर की ती। बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर, सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है, साथ ही एक और जान कारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है, क्योंकि हर सवाल करना पातुला जवाब देना सीमा जानती है, सीमा ने पूछताज के दौर पूछताज में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है, सूत्रों के हमाले सी बड़ी जानकारी मिल रही है, और हमारे सजोगी जीतेंद्र इस पूरी खबर लगातार नजर बनाया में सीधे उनका रूख करते हैं, क्या-क्या खुलासे हुए है, चौकाने वाली कई बाते साम ये तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था, क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी. की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुंची थी. उसके बियान कल दर्च किये गए, एक बार फिर से उसका आच क्रोस चेक किया जा रहे है, उसके बियान फिर से दर्च किये जा रहे हैं, साथ ही उसने पूछता च्की दोरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्ख में थी जो की दिली एंसियार के रहने वाले हैं, अब ये कौन लोग हैं, उनकी डिटेल उससे पूछता अच के दोरान पता की जा रही है, ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जाना जासे क अकिरकार की सिलसले में, सीमा इंसे लगातार संपर्ख में थी। इसके अलावा सीमा का जो फोन था, जो सीमा ने तोड़ कर बॉर्डर के पास भेका था, उस फोन की भी डिटेल जो पुली स के पास आ गई है, और उस डिटेल और साती जो चैट सीमा ने डिलीट की थी, वो क्या डिटेल भी ATS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की जा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गये उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपा तुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आट गेंटे तक पूछताच होई तो आज भी लगाता है सीमा से पूछताच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही है जो इंटरव्यू उसनUp门 मीडिया को दिए हैं वह भी पुलिस ने देखें है वह भी सिरी मा को दिखायी कई है तो यानि कि जहां जहां पुलिस को संदे हो रहा है उसके अदार पर लगातार सीमा से पूस्टाज की जा रही है और साथ ही सीमा से ये भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी क्या उसको किसी ने और आगे भी भूस्ताज हो सकती है सीमा से जो हमारे सायोगी अपडेट दे रहे है विवेक और जिते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहेएगा देखिए एक और चौकाने वाली बात ये कि टीवी नाइन भारत वर्श के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा फर्राटे से अ पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा इसमें कुछ सवाल दो उठ रहे हैं तो यह जैसे हासमें निशान किसीज के है तो सुना अपने सीमा का जवाब वो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग उपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काठमांडवाली सादी शादी कोई प्रूफ है अपके बाद सीमा के पास उसकी नागरिक्ता यहां है यह उसकी पत्री है यह भापित विखाटित प्राभ साथित जाखे नहीं है लेकिन उनके पास नांगिर्सा नहीं है पाकिसान नमीत निकाल दिया फिस्टने आप सद्राल विखाटित पास्टेध पाद है आप भ़रतों दोन्यं से लेट्स हो कोई प्रूफ है कि वा कोई कावज, कोई फोटो अलाकि पुलिस जाच एजंसी कल काटमांडू जाएंगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या वहाँ फोटो अगरा खिजे से जिन पंडीजी ने साधी कराई थी वो हैं पंडीजी कह देंगे कि हमने उनकी साधी कराई थी बताईएंगे पंडीजी ना प्रूफ है पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खलाब दर्ज F.I.R. की कॉपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी F.I.R. हर्याना के वल्लबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो F.I.R. की कॉपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं चार जुलाई को ये F.I.R. सीमा के खलाफ दर्ज की गई थी 13 माई की रात यमुना एक्स्प्रेस वे पर उत्री थी सीमा F.I.R. में सीमा हैदर की एंट्री का पूरा रूट भी लिखा हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉड़ा पुलिस की 13 पनों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मोबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के साइरे में हैं। कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को, तीन आधार कार्ट भी मिले हैं, मुबाईल फ้ón की भी जाज़ जा रही है, जिसमें से एक मुबाईल फून तूटा हुआ मिला था, data deleted था, दो वीडियो कैसेट भी मिले है सीमा के पास से और इन सबी चीजों की जाच इसवक चल रही है वहीं चार जन्म प्रमाण पत्र, क्योंकि चार बच्चे हैं सीमा के, चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं, एक परिवार रजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है सीवा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कौपी में हर्याणा के वलब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई यह पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दोस अयोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं आपने सुना सीमा कहती है कि पाँच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काट возмandu में नेपाल में हमने शाधी तो की लेकिन शाधी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल दिखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दरश किया था उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बियान दी उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फलामंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे हो कलेक्ट किये गए चाहिए वो इलक्रॉनिक इविडेंसिज हो चाहिए हो पिर वहां से जुड़े लोगों के बैयान दर्च किये हों तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पलिस का शक तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब क्या आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिदुस्तान नहीं की प्लानिक प्लानिक चार बच्चों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इस कि पुलिस जाच एजंसी कल काठमांडू जाएंगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या वहाँ फोटो वगरा खेजेते जिन पंडीजी ने साधी किराई थी वो हैं वो पंडीजी कह देंगे कि हमने उंकी साधी कराई बताईए कि पंडीजी जाच इसाधी करिए आ अपकी कराई जाच पाईफिर आपकी पाईफिर पंडीजी फिर साधी कराई है वाहाँ वहां रही हुआ हो जाच प्री अबरे दांजी पान्यों पाईधा है अब तो देखिए TV9 के सिटिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई बहाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक 112 भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने तशा था तुछ भी रेगिया लेनन क्या कहा था हूँ और पुलिस से आप पुलिस तो बच्चे तो अपने था ना पके लिए आई थी रिखाय से लिखिर वापकर वापस गई पहले अगरा है हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखे बात कीजए तो ATS की जाच का दारा इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दारा भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पाँचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कही ना कही संदेह और बड़ा, उसके अलावा उसके पास तो डोकुमेंट्स मिले, वो संदेह के एक बड़ी वज़ा है, उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना, यानि कि अगर पांच किसने दिया, हो भी नहीं बता पा रही है, वो भी नाम लगातार बंडले जा रहा है, तो इसी के चलते लगातार जो है, जानच का दैरा बढ़ता चला जा रहा है, नेपाल से लेकर हिंदूस्तान तक जानच पोंच चुकी है, और लगातार प्र trainings शुए इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर्टिचार लेकिंजितेंद्र जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डेलीट किया गया है आपने बताएं कि कई ऐसी जो जानकारिया है वो वाट्सेप चैट से लेकरके वो रिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है क जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके जो बिल्कुल देखिए जाँच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क क्या मकसद था उसके बार में जब उसे पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जाँच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा के उपर संधे जादा गहर आया है लेकिन जफूत हमारे बतार करके मुरादाबाद में भी एक बाने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का धज़र आ रहा है उतरप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वदेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिया है दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नाशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्टाच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इंफोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुस्टाच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुक्ता करने की कोशिश तमाम डॉक्यमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच चारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गये हैं हमारे सबवादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जिकल को देखे सीमे दर से कलरぎा ऑड है फिल पूस्ता जी चल रही है इस वक् novallo नर नोडा के अंदर जो एटियस का दस्तर है वहां पर सीमा को रखा गया है सचीन साथ में मौजूदै के लाओ जैस सचीन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौजूदै और सभी के लगातार पूश्टाच की जारी है, दरसल ये पूश्टाच सीमा की अइडेंटिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे हैं, उसी के इर्दगिर्द है, और जो सीमा ने अब तक कागजात के सामने पेश चाहे हैं, वो उसका अपना पाकितानी अइडेंटिटी कार् पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं, जिनके अलग अलग नंबर है, जब उससे पूश्टाच की गए, जो तूसरा पासपोर्ट है, जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई हैं, उन तमाम बातों को फुक्ता करने की कोशिश की जारी है, जो रूर सीमा ने बताया, जो रू पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जुली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहारा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जुली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जुली ने खुन से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भीजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीयस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटीयस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीयस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल-मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे ह सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हा कुछ लोगों से संपर्क किया था यह सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी यह है कि दिली NCR में रहने वाले लो से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में यह बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो यह कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग क देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच कि दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है यह बेहर चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा यह तो अभी तक इसी को आई नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी आखिराण वो किस तरीके से हिंदुस्तान पोची थी तो उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आज क्रोस चेक किया जा रहा है उसके बियान फिर से दर्च किये जा रहे हैं, साथ ही उसने पूछता अच की दौरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी, जो की दिली एंसियार के रहने वाले हैं, अब ये कौन लोग हैं, उनकी डिटेल उससे पू चैट सीमा ने डिलीट की थी, वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौझूद है, और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की दा रही हैं, जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए, ATS दफतर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया, उनका भी रुक करते हैं, जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आट गेंटे तक पूछताच हुई, तो आज भी लगाता है, सीमा से पूछताच की जा रही है, किसी गुप्त इस्तान पर, और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमराह करने कोश्च कर रही है, क्योंकि उसके बयानों में पर लगाता है, सीमा से पूछताच की जा रही है, और साथ ही सीमा से ये भी बात जानने कोशिश की जा रही है, कि आखिरकार वो कब से सचीन के परिवार वालों के संपर्क में थी, इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की थी, क्या उसको किसी ने गाइड किय था कि कैसे कैसे रूट से निकलना है, हर एक नाम जानने की पुलिस कोशिश में लगी हुई है, लेकिन कही न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है, कभी वो कुछ होड़ नाम बताती है, फिर कुछ होड़ नाम बताती है, तो कही न कहीं इस तरह से सिमा और सिमा का का रियाक्शन जेल की पांच दिन की हो पड़िव है। सुनाते आपको इस बारे में क्या कहा? रूम्हों में यहाद करेंगी तंकर दरहा हैं, रहा हाद में हम जायता है। तो अब में जायती है। नहीं से तो चालश्तान की होगा हम पर जूँटेंड के तो टूँटें अब जैसे हासमी निशान के सीट रहा है। तो सुना अपने सीमा का जवाब वो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग उपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काजमांडवाजी सादी कोई प्रूफ है अब के बाद शकी कोई प्रूफ है आपके बाद शकी नागरिता यहां है यूची पत्री है यह ने टाहिस बिता नंगरितार लेकिशन धनकान दिया किस्तने आफ़लाल प्रूरट की नागरित की beneath है यह चीछ प्रूफ में कापूली प्रूफ कर रहा है न मैंतने नियक्तारर यजिदी एक सद्रूफ का जर्क पेस कोई प्रूफ है किवा कोई कावज, कोई फोटो अलाकि पुलेस जाच एजनस्य कल झाटमांडु जाएगेगे जिस मंदर में आपकी सादी हुई है क्या वहाँ फोटो गरा किदे थे जिन पंडिजी ने सादी कराई थी वो हैं पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के ख़लाफ दर्ज फायार की कॉपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी फायार हर्याना के वल्लब गड़ से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो फायार की कॉपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं चार जुलाई को ये फ भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉड़ा पुलिस की तेरा पनो की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मोबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के कारे में हैं और क्या-क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मोबाइल फोन की भी जाच की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो और इन सभी चीजिजों की जाच इस मक चल रही है भई चार जन्म प्रमाण पत्र क्योंकि चार बच्चे है सीमा के, चार बच सर्टिफिकेट भी मिले है, एक परिवार रिजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है, अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है सीवा से कई ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वलबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई यह पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जाँ चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आई आर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी दस मार्च को इसी साल वो हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मुलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो greater nooda तक पोँची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पोँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिंदुस्तान नानी की प्लानिंग थी सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजन्सी कल काठमांडू जाहीं है इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजे थे जिन पंडी जी ने साधी किराई थी वो है वो पंडी जी कह देंगे कि हाँ हमने इंकी साधी कराई बताईए कह देंगे वो पंडी जी अपनू इं जाधी जी करते हो है झाती ने साधी करते है क्या व्यादिन साधी करता क्या आपकं रैसल्टलिगा थी कि मत जी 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 का घानर दुए अग्याय करते है तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक 103 भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक स्वतेला भाई है पुलिस आई थी और आपने का था वो जब लेगिया यह मैंने क्या कहाता हूं यह पुलिस से आप मैंसे बच्चे हो पहे थात्त लिग ना थानि दुद बच्चे कैसे थे शोगेच़् ओंए तो बच्चे दो आपके लिए दुद पहले भाई है थी तो बच्चे कैसे थे वो हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचन को जोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े वें जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वें विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संडे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखें बात कीज़े तो ATS की जाच का जारा है इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का जारा भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पांचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कही ना कही संधे और बड़ा, उसके अलावा उसके पास दोकुमेंट्स मिले, वो संधे के एक बड़ी वज़ा है, उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना, यानि कि अगर पांची पास पास जो जो जानकारियां है, वो आप वाटसेप चार्ट से लेकर वो रिट्राइब भी कर लिया गया है, क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है, कोई क्लू मिल पाया है, जिससे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके? जो बिल्कुल देखिए, जानच एजनसियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मॉबाइल से जो चैट उसे ने सचीन से की थी, इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे ने चैट की हुई है, उस चैट को डिलीट किया है, डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था, उस जान बचाने की गोहार लगाई है, यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है, उतरप्रदेश की मुरादबाद में पाकिस्तानी सीमा हेदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया, पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली, जूली फेस्ब अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा, परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है, अजे की माने मदद की गोहार लगाई वहीं SSP मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये अब उसको वहाँ से नहीं आने दिया जा रहा है, इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी TV9 भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के ISI ओपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है यह तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समय तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसी लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसी को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसी को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है पाकितानी आइडेंटिटिटी काड़ हो पासे मिले हैं जिनके अलग अख नंबर है जब उससे पूशताच की गई के दो पासपोर्ट सीमा के पास एक की नाम से एक पधे की कोशिश की जा रही है ज़रूर्स सीमा ने बताया कि उसरा थे मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पड़ोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादाबाद की रहने वाले प्रेमी अज़े के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहार चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अज़े को बांगलादेश बुलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अज़े का फोटो मुरादाबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अज़े की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूस गया है कि सीमा हैदर से यूपी एटियस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली एंसियार के लोगों से किया था संपर्क एटियस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटियस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे ह सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले ल लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहर चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरा जितेंद्र क्या क्या खुला से हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फरा गंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पूछताच की जा रही है कल जो पूछताच की गई दरसल उस पूछताच के दोरान ना सिर्व सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गये जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसने उसका अच्छा थ पूछताच की दरान ये भी बताई कि इससे पहले वह इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो की दिली एंसियार के रहने वाले अब ये कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछताच के दोरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे सीमा ने डिलीट की थी वह चैट डिटेल भी एटीस के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की दा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए एटीस दफ्तर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भुए हुए हैं क्या एटीस को अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है बिल्कुल जिस तरह से कल सीमा से तकरीबर आट गेंटे तक पूछताच हुई तो आज भी लगाता है सीमा से पूछताच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विर है कि लोगो ने उसकी इंडुस्तान आने में मदद कि ती किया उसको किसी ने किया था कि कैसे कैसे हो के नकलना जिल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ती सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो पड़ीवी है पांच वी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या क जेल में ज़्हां से एंभे आगा है अंधिए जए हाथ आंक थे है और अट Bulgar मर कर joint it यहां हां किस फीर कर से नमेरेक में कृच्ल आप laser हो ँट लुयांद भी बिलगा दो जो हो जब लो कमें लिए दिंदिशन को यह जान हमाऊ कि यह तर शुल अच्छा सबसे पहले यह सुने लेकिन इनके पास नागरिस्ता महीं है पाकिस्तान ना इसको रिस्थापित कर दिया निकाल दिया इस समय आप फिलाल इसको रिस्थापित पाचिस्तानि अच्छा ने क्या क्या हम आप पर यदि एक साधी का एक कोई साधी फोटो है कोई पूटो है कोई कावज पोटो अलागी पुलिस जाच एजनसी कल काटमांडू जाहीं गी इस मंदर में आपकी साधी हुई है पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खलाफ दरज फाई आर की कौपी है 4 जुलाई को दरज की गई थी फाई आर हर्याना के वल्लबगर्ण से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो फाई आर की कौपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुंच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉड़ा पुलिस की 13 पन्मों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को चार मोबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए है कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें A.T.S. पूछताज में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि F.I.R. की जो कॉपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से ही आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से मुबाइल की हालत क्या थी? एक ठूटा हुआ मुबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया मुबाइल फोन की भी जाच की जा रही है जिसमें से एक मुबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो कैसेट भी मिले है सीमा के पास से सीमा एदर के पास से और इन सभी चीजों की जाच इस वक चल रही है वही चार जन्म प्रमाण पत्र क्योंकि चार बच्चे हैं सीमा के चार बच सर्टिफिकेट भी मिले हैं एक परिवार रेजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है सीमा से कई ऐसे सवाल है जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या क्या बाते सामने आई है सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्श की गई थी और IPC की धारा 120 B के तहद भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्श हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वल्लब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी FIR में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दरश किया था उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दिया उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे हो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वो फिर वहां से जुड़े लोगों के बयान दर्ज किये हो तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जहांच एटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आयर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताई कि इससे पहले भी दस मार्च को इसी साल वो नेपाल आई थी और नेपाल में सचीन से उसकी मलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मलाकात की थी सची तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिस्टा नाली की प्लानिक प्लानिक चार बच्छों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता जुआ रहा है हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई ह है तो आपको सुनाते है उस स्टिंग का हिस्सा अगी पुलिस जाच एजन्सी कल काट मांडू जाएंगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो वगरा किजे थे जिन पंडी जी ने साधी की ती कराई थी वो है है वो पंडी जी कह देंगे क्या हमने उनकी सा ना आपको अपको आपको आस आंव जाएं आपन अपको को, सिन तो को वकार प्रसिय जी कर का डिका दूसी ने अज़कम हुए तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सौतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो कि सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सौतेला भाई है पुलिस आई थी और आप ने कघा था तो लिने क्या कहा थो शे पुलिस को जत बच्चा हैं दो हुआ जए तो बच्च को पे-साहर लगुवए थी अअ बच्चा तो पहले लो आप अके लिए दने टाहितिक तो बच्चान केंशा है थी सिमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सिमा केती है कि मुझे डर है कि मैं सिचन से अलग हो सकते हैं हम और अब सिचन को छोड़ कर जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्ता वेज भी हैं मेरे साद मेरे सही होगी विवेक भी जुड़े वें जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े वें मिवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मुस्ञन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में देखे बात कीज़े तो ATS की जाच का दारा इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दारा भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीवा ने पहले कहा था कि वो पांचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोली तो उससे कहिना कई संधे और की तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामने में गुम्रा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जाच का दारा बढ़ता चला जा र है वो आप वाटसेप चाट से लेकर के वो डिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके कि बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने एक मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब से पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जांच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा पार प्रेम प्रसंग का नजर आ रहा है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जांच के आदेश दे दिये पारे इंटेलिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तब इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला पॉन थी टीवी नाइन भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पॉलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पॉलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटिएस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद एटिएस समेथ तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसी लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुछताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसीओ को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है जीतेंदर को बेखे सीमा एदर से कल दी आज़िए पूस्ताच वी आज़िए पूस्ताच उससे चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोईडा के अंदर जो एटियस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलाव जो सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा के अडिन्टिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात के सामने पेश चाहे वो उसका अपना पाकितानी अडिन्टिटी कार्ड हो इसके अलाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अलग नंबर है जब उससे पूश्ताच की गए जो तूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर सीमा ने बताया कि उस राते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस बस की पैचान करने की कोशिश की जा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल सीमा पार प्रेम प्रसंग का धसर आ रहा है की जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूस यह है कि सीमा हैदर से यूपी अटियस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटियस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटियस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे ह सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हां कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले ल लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहर चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरा जितेंद्र क्या क्या खुला से हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फरा गंटे तक ATS ने पूछाच की आज फिर उनसे पूछाच की जा रही है कल जो पूछाच की गई दरसल उस पूछाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गये जो कि उसने फराटेदार तरीके से पड़े और एसन्ट भी उसका अच्छा यानि कि कहीं से लग नहीं रहाता कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी तो उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर स से उसको आज क्रोस चेक किया जा रहे हैं उसके बयान फिर से दर्च किये जा रहे हैं साथ ही उसने पूछता अच की दौरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्ख में थी जो की दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब ये क फोन लोग हैं उनकी डिटेल उससे पूछता अच के दौरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जाना जासे कि आखिरकार की सिलसले में सीमा इंसे लगातार संपर्ख में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने पतर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका भी रुख करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा में हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे हुए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है पूछताच की जा रही हैं और साथ ही सीमा से यह भी बात जाने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वो कब से सचिन के परिवार वालों के सब्परक में ती इन लोगों ने उसकी हिंदुस्तान आने में मदद की ती क्या उसको किसी ने गाइड किया था कि कैसे कैसे रूट से निकाऊंगे निकलना है, हर एक नाम जानने की पुरिस कोचिश में लगी हुई है, लेकिन कही न कहीं सुतरों कहना है कि सीमा ठीक से नाम नहीं बता रही है, कभी वो कुछ हो़ नाम बताती है, फिर कुछ हो नाम बताती है, तो कहीं न कहीं इस तरह turbines की संदे जो है और बढ़ पर सीमा का रियाक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना ये का है सीमा ने पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीखा है तो आप ही सोचिए क्या कोई पांच दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांच वी तक ही वो करें हैं जाहार चालिक्ता करें सुझेर करें तो तो जाहा है तो जो हम पर चालिक्तान के हुगा है। तो तो इसमें कुछ सवाल उठ रहे हैं तो जैसे हाथ पर निशान किस तीज के है तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंगलिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए काठमांडवाली सादिन स्वीर अपर जोसा पर आदार आपको भारत की नागरी नगरी ताभी जाएगे जैसे इस होतों भी हो जोगी में प्रूफ है आपके बाद कर दो तो ये कि ये को होगा तरफिज नहीं है उसकी नागरीटा यहां है ये उसकी पत्री है नहीं नहीं नहीं, यह शॉत्षप अब महत आ नहीं है, लेकर इनके पास नाहीं है विस्थाफिस कर दिया. निकाल दिया, विस्थान prayer ुप्रम पार्ट कर दिया, ज़स्था नहीं है. आप भारत्पी नाहीं कर दो हो एंडिО्रु था कोशा हो रूजी हो. कोई पूटोफ है कि वा रख कोई पोटो अलाकि पुले जाच एजंसी कल काठमांडू जाहीगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या होँआ फोटो अगरा किजे से जिन पंडी जी ने साधी कराई थी वो हैं हैं वो पंडी जी कह देंगे कि हां हमने उनकी साधी कराई है बताई ये कह देंगे वो पंडी जी ना आपको आपके पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खलाफ दर्ज एफाई आर की कॉपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी एफाई आर हर्याना के वल्लबगड़ से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो F.I.R की कॉपी है जो आप TV स्क्रीन पर देख रहे हैं 4 जुलाई को ये F.I.R सीमा के खलाफ दर्श की गई थी 13 माई की रात यमुना एक्स्प्रेस वे पर उत्री थी सीमा, F.I.R में सीमा हैदर की एंट्री का पूरा रूट भी लिखा हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खलाफ ग्रेटनोईडा पुलिस की 13 पनों की F.I.R सामने आई है F.I.R में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R दर्श की कई थी उस F.I.R की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला फुलिस को चार मुबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नज़र आई है ये देखें A.T.S. पूछताज में बड़े खुला से हुए है कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि F.I.R. की जो कॉपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या-क्या मिला है सीमा के पास से, मॉबाइल की हालत क्या थी? एक टूटा हुआ मॉबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने, इसी वज़े से सीमा श साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या-क्या बाते सामने आई हैं सबसे पहले चार जुलाई 2023 को FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभू पूरा में ये FIR दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुंची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहत FIR सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहत भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस FIR की कॉपी में हर्याणा के वलब गड़ से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया FIR में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरिये सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दोस अयोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर बाद ही पुलिस का शक जो है वो सीमा के उपर गहराया है और यहीं वज़ा है कि अब जाँ चेटियस को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस एफ आई आर की तो एफ आई आर में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी दस मार्च को इसी साल वो हिंदू नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचिन के साथ वो greater noida तक पहुँची है तो पहले वो क्यों आई पहले क्यों आखिरकार हिंदुस्तान नहीं पहुँची थी तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में हिंदुस्तान नानी की प्लानिंग थी सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टिंग का हिस्सा पुलिस जाच एजन्सी कल काटमांडू जाहीं इस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजे थे जिन पंडी जी ने साधी किती कराई थी वो है वो पंडी जी कह देंगे कि हाँ हमने इंकी साधी कराई बताईए कह देंगे वो पंडी जी ए ? नुकैट थी जितने स्लेक दो खर देंगे बताली मेरी अंभाएं किती और मेघ्टा मंदर किए थी जी जीने इसाधी किती इसाधी ने इन अकिए हम पैसी तो देखे टीवी नाइन के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई इस्ट ना ना बहुत बदो बहुत बफ़ज़् घाते हैं कि नहीं नहीं तो जट पेचन लेकर थे आपपर करें चाहिए पुर। सबस्क्राइब करें हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है तो बार-बार सीमा ये कह रही है कि अब मुझे भारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाऊं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने क कोई सवाली नहीं उठता है कि या रखी नाइन के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्ता वेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़े हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़े हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग् जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है? जो है अपनी बुक कराई और यहां पर पहुंची तो कहीं न कहीं या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगा लगातार जो है जांच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है नेपाल से लेकर हिंदुस्तान तक जांच पहुंच चुकी है और लगातार प्रोलिस जो है इस मामने में कुछ पुक्ता सबूर लेकिन जो फोन मिले सीमा के पास से और जो डेटा डिलीट किया गया है आपने बताय जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मॉबाइल से जो चैट उसने सचीन से की थी इसके लावा कुछ अन्य लोगों से भी उसने चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मकसद था उसके बार में जब उससे पूछा गया तो यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है को भीजा परेजनों का कैनाए की जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया ATS की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद ATS समेर तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुछताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुछता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसिस को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी और आज भी ये पूस्ताच जारी है सुरक्षा एजेंसियों को शक है कि ये आईएसाई की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी ख़बर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आया है कितनी आइटेंटिटी कार्ड हो इसके लाव जो पसपोर्ट है दो उन सबको लेकर उसे सवाल जाप किये जारे हैं दो पसपोर्ट सीमा के पास से मिले है जिनके अलग अग नंबर है जब उससे पूछ पूछ आचीए कि दो पासपोर्ट सीमा के पास A की नाम से A की पते पर लोले की जर्म तिति की कैसे मुझूद है तो उस पर सीमा का जवाब यह था कि दरसल पहला जो पासपोर्ट है वह उसका उसकी तिति निकल चुकी थी तो उसके बाद जो उसने रिन्यू कराया था वो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर्ट सीमा ने बताया कि उस राक्ते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस बस की पैसान करने की कोशिश नीजा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल मीडिया प्रोफाइल को दिया था उस प्रोफाइल को सर्च किया गया है साथ इसको फॉरें सिक्टी पास दिया है जितने जाने कि अभी ATS की जो पूछता चोरी है मुरादाबाद में भी एक माने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी कनेक्शन सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है उत्रप्रदेश की मुरादाबाद में पाकिस्तानी सीमा हैदर से मिलता जुलता एक मामला सामने आया पडोसी मुल्क बांगलादेश की रहने वाली जूली फेस्बुक पर प्यार के बाद मुरादबाद की रहने वाले प्रेमी अजे के पास आई युवती ने सनातन धर्म अपना कर प्रेमी संग विवहारा चाया फिर कुछ समय बाद स्वधेश लौट गई इसके बाद जूली ने किसी बहाने से अजे को बंगलादेश बिलाया अब चार दिन पहले जूली ने खून से लटपत अजे का फोटो मुरादबाद में उनके परिजनों को भेजा परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये इस मामले की जाच है वो हमारी इंटेलिजन्स टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी ब्रेकिंग न्यूस गये कि सीमा हैदर से यूपी एटीयस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटीयस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटीयस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो ये हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी एटीयस की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है यूपी एटीयस पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटीयस ने सवाल इस बारे में पूछा तो और एटीयस की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्चारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से एटीयस भी हैरान रह गई है तो देखिए एटीयस पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुए जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट समझ दे देते सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथी एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फर्राटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहद चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रहे थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक की पूश्टाच में ये चोकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरते है जितेंद्र क्या-क्या खुलासे हुए है चोकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉंट्राक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फर्राटेदार पढ़ लेती है सीमा यह तो अभी तक इसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आठ घंटे तक एटीएस ने पूश्टाच की आज फिर उनसे पूश्टाच की जा रही है कल जो पूश्टाच की गई दरसल उस पूश्टाच के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसने फराटेदार तरीके से पढ़े और एसेंट भी उसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं रहा था कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई वर्ड पढ़वाए गए और साथ से जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पोची थी तो उसके बयान कल दर्च किये गए एक बार फिर से उसको आच क्रोस चेक किया जा रहे हैं उसके बयान फिर से दर्च किया जा रहे हैं साथ ही उसने पूछता चकी दौरान ये भी बताई कि इससे पहल पूर्टर के पास प्हेका था उस फोन की भी डिटेल पुलीस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वह चैट डिटेल भी ATS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछता चीजा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफतर से विवेक हमारे सायोगी भी जुड़ गया उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे हुए हैं क्या ATS क अब और संदे हो गया सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है दिखाए गये हैं तो यानि की जहां जहां पूलिस को सद्दे हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूछताच की जा रही है और साथ ही सीमा से ये भी बात जानी कोशिश की जा रही है कि आखिरकार वगब से सचिंद के परिवार वालों के सबपर्क में ती इन चोड़ नाम बताती है। तो यहीं न कहीं न कहीं इस तरह से पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते पुलिस की जाज का दे रहा है और बढ़ रहा है। दीख जाता है वो भी वैसा व्यक्ति सीमा जो कह रही है कि सिर्फ पांचवी तक ही वो पड़ीवी है पांचवी तक पड़ीवी सीमा अंग्रेजी बोलना जानती है सुनाते आपको सीमा ने इस बारे में क्या कहा अच्छा ने इसमें कुछ कुछ सवाल जो उठ रहे हैं अब जैसे हाथ में निशान किस सीज के है अच्छा तो सुना अपने सीमा का जवाब वो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा TV9 किस्टिंग ओपरेशन में सीमा का कबूल नामा नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास किस पंडित ने शादी कराई उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है सीमा ने क्या कहा है सबसे पहले ये सुनिए एक पास कोई कटमांडवाली सारीं सीवी दे सोही के आदार पर आध्टो भारटी नाजरी तामी जाएगे मिलशकीती है मैं लगे फोटो नी होटो पहले है शादी कोई-प्रूफ है अपके बादज? पाकिस्तान ने आपको विस्थातित कर दिया, निकाल दिया, इसमया फिलाल विस्थातित पाकिस्तानी, आप भारत में नागरिस्तानी हो ना मुझे भारत के का तुमी कर दी होगी, ना मुझे भारत में कभ्रेशनी ना पाकिस्तानी कभ्रेर, यार क्या क्या हम आप यदि एक साधी का एक पूटो कोई पोटो होगे है, कोई पूटो हमें पूले जाज एजंसी इस अम क्ल कात्मानु जाएं यह इस मंदर ने आपको स बताईए पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है टीवी नाइन पर सीमा के खिलाब दर्ज एफ आयार की कॉपी है चार जुलाई को दर्ज की गई थी एफ आयार हर्याना के वलबगड से पकड़े गए थे सीमा और सच ये देखिए यही वो एफ आयार की कॉपी है जो आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे है चार जुलाई को ये एफ आयार सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी 13 माई की रात यमुना एक्सप्रेस वे पर उत्री थी सीमा एफ आयार में सीमा हैदर की एंट्री का पूरा रूट भी लिखा हुआ है सीमा ने पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्मों की F.I.R. सामने आई है F.I.R. में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस F.I.R. में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले 4 जुलाई 2023 को जो F.I.R. दर्श की कई थी उस F.I.R. की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखिए क्या मिला फुलिस को चार मोबाइल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखिए ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि 5 दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के कारे में हैं और क्या-क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन तूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो एक परिवार रेजिस्टेशन सर्टिफिकेट भी सीमा के पास से मिला है अभी भी ATS लगातार पूछताच कर रही है सीवा से कई ऐसे सवाल है जिसका जवाब तलाशनी की कोशिश में ATS की टीम जूटी हुई है साथ ही आपको बताते हैं कि FIR में अभी तक क्या क्या बाते सामन भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कौपी में हर्याना के वलबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिय के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिय के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉड का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर पर पिर आपने बयान के अंदर बताई कि इस से पहले भी 10 मार्च को इसी साल वह नेपाल आई थी और नेपाल में सची से उसकी मुलाकात भी थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काठमाणू पोंची और काठमाणू से वैन के जरीय सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकाइदा उसने मुलाकात की थी सचीन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़कर सचीन के साथ वो ग्रेटर नोड़ा तक पोँच तो ये वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हैं इनके जवाब कि आखिरकार जब वो मार्च महीने में प्लानिंग चार बच्छों को लेकर पाकिस्तान से सीमा पहुंच गई भारत कई सवालों के गोलमोल जवाब दे रही है और सीमा पर इसलिए शक भी गहराता ज़ा रह हमारे साथ आप जुड़े रहेगा देखिए टीवे नाइन के स्टिंग में सीमा पर एक और खुलासा हुआ है सीमा के पास नेपाल में शादी के कोई सबूत नहीं है भाई को पाकिस्तान में आर्मी से निकाला जा चुका है ये बाद भी सीमा ने बताई है तो आपको सुना के देंगे हमने ये की साथी करा है ये बताई ये के देंगे पान्दी से ने किसुन तो हूई ने सकता है ये ने सकता है तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई भाई नहीं है बलकि गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई डिपस नहीं करते हैं उप कर दो पष्द बत्चे हैं अपने आए थे हुआ इसके पर वह बहुत पर बच्चे टॉध बच्चे आई तो पहलो आपके लिए आए थे हुआ है हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं मैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं ऊठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमारे साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संदे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग अरोब लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजिंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जारा है एटियस का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखे, बात किजए तो ATS की जाच का दारा है इस मामने में बढ़ता चला जा रहा है और शक का दारा भी बढ़ता चला जा रहा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था और किस तरह से उसने टिक्टे जो है अपनी बुक कराई और यहाँ पर पहुंची तो कहीं न कहीं या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले ज आपने बताया कि कई एसी जो जानकारियां है वो आप वाटसेप चाट से लेकर के वो डिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके कि बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब से पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जांच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा पार प्रेम प्रसंग का नजर आ रहा है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जांच के आदेश दे दिये पारे इंटेलिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी टीवी नाइन भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटेस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद एटेस समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारण इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है इस बात को पुखता करने की कोशिश तमाम डॉकिमेंट्स उस रूट को उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश जो पूरी कहानी सीमा के जरिये अभी तक एजेंसीज को बताया गया है कल भी इस पूरे मामले में सीमा हैदर साचिन और उसके पिता से लगभग 10 घंटे की पूस्ताच हुई थी पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जिगल को देखे सीमा है अधर से कलबी आज जिनके पूस्ताच भी आज पूस्ताच उससे चल रही है इस वक्त सेक्टर 58 नोईडा के अंदर जो एटियस का दफ्तर है वहाँ पर सीमा को रखा गया है सचिन साथ में मौझूद है इसके अलावजे सचिन के पिता है नेतरपाल वो भी वहीं पर मौझूद है और सभी के लगातार पूश्ताच की जारी है दरसल ये पूश्ताच सीमा के अडिन्टिटी को लेकर जो सवाल खड़े हो रहे है उसी के इर्दगिर्द है और जो सीमा ने अब तक कागजात के सामने पेश किया चाहे वो उसका अपना पाकितानी अडिन्टिटी कार्ड हो इसके लाओ जो उसके पासपोर्ट है दो उन सब को लेकर उसे सवाल जाब किये जारे है दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं जिनके अलग अग नंबर है जब उससे पूश्ताच की गए जो दूसरा पासपोर्ट है जो तमाम बाते अब तक सीमा ने बताई है उन तमाम बातों को पुक्ता करने की कोशिश की जा रही है जो रूर सीमा ने बताया कि उस राते से वो उसी बस के अंदर बैख कर पोकरा से ग्रेटर नोड़ा तक कोची थी उस बस की पैचान करने की कोशिश की जा रही है इसके अलावा जो प्रोफाइल उसने अपना शोचल सीमा पार प्रेम प्रसंग का धसर आ रहा है की जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की मां ने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूस यह है की सीमा हैदर से यूपी एटियस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली एंसियार के लोगों से किया था संपर्क एटियस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटियस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखें UP ATS की पूछताच में ये बड़ी बात सामने आई है UP ATS पूछताच कर रही है अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सचिन ही नहीं बलकि भारत में इसस पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब ATS ने सवाल इस बारे में पूछा तो और ATS की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी और चारण भी अच्छा है ये सूतर बता रहे ह सीमा के जवाबों से ATS भी हैरान रह गई है तो देखिए ATS पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताच में जो बड़े खुला से अभी तक हुए है जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट सम दे सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हा कुछ लोगों से संपर्क किया था यह सूत्रों के वाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी यह है कि दिली NCR में रहने वाले लो से कॉन्टाक किया था सीमा ने ATS पूछतास में यह बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो यह कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है और सवाल का सीमा बेहर तेज दिमाग क देना सीमा जानती है सीमा ने पूछताच कि दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है यह बेहर चोकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा यह तो अभी तक इसी को ही नहीं है क्योंकि सीमा खुद इस से इंकार कर रही थी जो भी किसिमा सचिन Lynn के पिता से कल आठ घंटे तक पूछ ताच की आज फिर उनसे पूछ टाच की जा रही है कल जो पूछ टाच की गई दरस lower उस पूछाज के दोरान ना सिर्फ सीमा से कुछ अंग्रेजी के शब्द पढ़वाए गए जो कि उसे फराटेदार तरीके से पढ़े और एसेंट भी उसका अच्छा था यानि कि कहीं से लग नहीं रहा था कि उसको अंग्रेजी नहीं आती है इसके अलावा उर्दू के कई ऋंग्रटेजी कि जा रहे हैं ऊसके रिए फिर से इसके लिए रहने रहे हैं अब यह कौन लोग है उससे पूछ आच कि दरना पता की जा रही है जाना जासे कि आखिरकार की सिलसले में सीमा इनसे लगातार संपर्ख में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़ कर बॉर्डर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल जो पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो पाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हुए हैं क्या ATS को अब और संदे हो गया सीमा पर आगे भी पूश्टाच होगी क्या अपडेट है पूश्टाच होगी तो आज भी लगाता है सीमा से पूश्टाच की जा रही है किसी गुप्तिस्तान पर और पुलिस को लग रहा है कि कही ना कहीं सीमा गुमरा करने कोशिश कर रही है क्योंकि उसके बयानों में विरौदवास नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि पहले वो कुछ और बात कर रही थी और अब कुछ और बात करती हुए नजर आ रही है और जो इंटरव्यू उसने मीडिया को दिये हैं वो भी पुलिस ने देखे हैं वो भी सीमा को दिखाई गई है तो यानि कि जहाँ जहाँ पुलिस को संद्य हो रहा है उसके आदार पर लगातार सीमा से पूस्टाच की जा रही है और साथ ही सीमा से यह भी बात जानने कोशिश की जा रही है कि आखिरकार कब से सचिन के परिवार वालों के सबपर्क में थी इन लोगों ने उसकी पुलिस की संदे जो है और बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जिसके चलते है पुलिस की जाज का दे रहा है और बढ़ रहा है और आगे भी पूस्टाज हो सकती है सीमा से जो हमारे सज्च अपडेट दे रहे हैं एक और जीते अंदर बारे साथ आप जुड़े रहिएगा देखिए, एक और चोखाने वाली बात ये कि TV9 भारत वर्श के स्टिंग ओपरेशन में बोली सीमा, फरराटे से अंग्रेजी बोलने पर सीमा का रियाक्शन जेल में सीखा अंग्रेजी बोलना, ये का है सीमा ने, प इसे पारे में क्या कहा? तो सुना अपने सीमा का जवाब गो कह रही है कि जब पांच दिन वो जेल में थी उसी दौरान उसने इंग्लिश बोलना सीखा, TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में सीमा का कबूल नामा, नेपाल में शादी की कोई तस्वीर नहीं है सीमा के पास, किस पंडित ने शादी कराई, उसका पता भी सीमा को मालूम नहीं है, तो देखिए ये एक और हैरत अंगेज बात जो सामने आई है, जो की सीमा पर अब शक और बढ़ाती है, सीमा ने क्या कहा है, सबसे पहले ये सुनिए, एक बार बार काजमन्डू वाली शादी, ये कोई फोटो बज़ेरा है, क्या किसा, सुझी के आदार पर आस्पू भारत की नाजोटी, तब ही जाएगे, मिल सकती है, ज़िस हो तो बही हो तो, कोई शादी को कोई फ्रूफ है आपके पास, जब इसकी नागरिटा यहाँ है, ये उसकी पति है, ये उसकी पति है, लेकिन इनके पास नागरिटा नहीं है था, पाकिस्तान ने आपको विस्थापित कर दिया, निकाल दिया, इससमया फिलाल विस्थापित पाकिस्तान है, भारत की नागरे करते हैं, गरोड करते है, यह उंतार समय का का पूल खूल करते हैं, मारे यह प्योस करते हैं C और देखे पाकिस्तानी सीमा हैदर को लेकर इस वक्त एक और बड़ी खबर मिल रही है पाकिस्तान से भारत आने तक का अपना पूरा रूट बताया कि आखिर वो कैसे पाकिस्तान से भारत पहुँच गई तो सीमा हैदर के खिलाफ ग्रेटर नॉइडा पुलिस की तेरा पन्नों की एफ़ायार सामने आई है एफ़ायार में क्या है इसे हम आपको बिग बॉल पर बताते हैं पॉइंट वाइस बताएंगे कि इस एफ़ायार में सीमा हैदर ने क्या-क्या बयान दर्श करवाया है जल्दी से नज़र डालते हैं सबसे पहले चार जुलाई 2023 को जो एफ़ायार दर्श की कई थी उस एफ़ायार की कॉपी भी हमने आपको दिखाई ये देखें क्या मिला पुलिस को चार मोबाईल फोन मिला है सीमा हैदर के पास और साथ ही एक और बड़ी जानकारी ये भी मिल रही है कि सीमा से अभी तक कई सवाल भी पूछे गए हैं कई सवालों का गोलमोल जवाब भी सीमा देती नजर आई है ये देखें ATS पूछताच में बड़े खुला से हुए हैं कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने संपर्क किया था दिली NCR में रहने वाले लोगों के साथ संपर्क किया था जिसमें सीमा ये भी बताती है कि पांच दिन में वो इंगलिश बोलना सीख गई थी आपको ये भी बता दे कि FIR की जो कौपी है उसमें सीमा ने ये बताया कि वो कैसे पाकिस्तान से पहुँच गई भारत भारत वो पहुँची नेपाल के रास्ते और साथ ही उसने ये भी बताया है कि सचिन के लगातार वो संपर्क में थी अब जल्दी से आपको बताते हैं कि क्या क्या मिला है सीमा के पास से मोबाइल की हालत क्या थी एक टूटा हुआ मोबाइल फोन सीमा के पास से बरामत किया गया और कहा ये भी जा रहा है कि फोन से जो डेटा था वो डिलीट कर दिया था सीमा ने इसी वज़े से सीमा शक के दारे में हैं और क्या क्या मिला है कुल 6 पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं पुलिस को तीन आधार कार्ड भी मिले हैं मोबाइल फोन की भी जाज की जा रही है जिसमें से एक मोबाइल फोन टूटा हुआ मिला था डेटा डिलीटेड था दो वीडियो भी दो वीडियो मिले है सीमा के पास and इस वक्ते और इन सभी चीजों की जाच इस वक्त कर रही हे और इस वर्छ चार जन्व प्रमाड पतर क्यूंकि चार बच्चे sih मां चार बच्छे है knowledge और सरटेफ़ेकेट 2023 को F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई थी और उसके बाद ग्रेटर नॉइडा के थाना रभूपूरा में ये F.I.R. दर्ज है जिसमें सीमा ने बताया है कि वो कैसे पहुची भारत विदेशी अधिनियम 1946 की धारा 44 के तहट F.I.R. सीमा के खिलाफ दर्ज की गई है और IPC की धारा 120 B के तहट भी मामला सीमा हैदर के खिलाफ दर्ज हुआ है इस F.I.R. की कॉपी में हर्याणा के वल्लबगड से पकड़ी गई थी सीमा हैदर और उसके बाद ही सीमा मीडिया के सामने भी आई ये पूरा मामला मीडिया के सामने आया F.I.R. में सीमा हैदर सचिन और नेतरपाल का जिक्र है पाकिस्तानी मैला के चार बच्चों समेत होने की जानकारी F.I.R. में दी गई है सीमा हैदर के साथ सचिन नाम का शक्स भी पकड़ा गया जो की ग्रेटर नॉइडा का रहने वाला है सीमा ने PUBG गेम के जरीए सचिन के संपर्क में आने की बात पुलिस को बताई है कि सीमा ने कैसे सचिन से संपर्क साधा है हमारे दो सायोगी इस वक्त इस पूरे मामले पर नजर बनाया हुए उनका रुख करेंगे जितेंदर के पास चलते हैं जितेंदर आपने सुना सीमा कहती है कि पांच दिन में उसने जेल में इंगलिश बोलना सीख लिया सीमा ये भी कहती है कि काटमांडू में नेपाल में हमने शादी तो की लेकिन शादी किस पंडित ने कराई उसके बारे में मालूम नहीं कोई तस्वीर तक नहीं है सीमा के पास ऐसे में सीमा कैसे खुद को बेकसूर साबित करेगी शक गहराता जा रहा है सीमा के उपर जो बिल्कुल देखे जिस वक्त ग्रेटर नोड़ा पुलिस ने मुकदमा दर्च किया था उसके तुरन बाद पुलिस की एक टीम नेपाल गई थी उस दोरान जो सीमा ने अपने बयान दी उसने जैसा कि बताए कि हमने उस फला मंदिरों के अंदर शादी की थी इसके अलावा स्पंडित ने हमारी शादी कराई हम लोग इस होटल के अंदर ठहरे थे उन तमाम जगाओं से जो इविडेंसिज हो सकते थे वो कलेक्ट किये गए चाहे वो इलेक्रोनिक इविडेंसिज हो चाहे वो फिर वहां से जुडें लोगों के बयान दर्च किये हों तो तमाम इविडेंसिज इखटा किये गए और उसके बाद ही पलिस का शक जो है वो सीमा के ओपर गहराया है और यहीं वज़ाए कि अब जहांच ATS को सौपी गई है इसके अलाव अगर बात करें इस F.I.R की तो F.I.R में सबसे महत्पूँ बात यह है कि सीमा ने अपने बयान के अंदर बताए कि इससे पहले भी 10 मार्च को इसी साल वो नेपाल आई थी और नेपाल में सचिन से उसकी मलाकात हुई थी उस दोरान वो शारजांक से सीधा काटमांडू पहुची और काटमांडू से वेन के जरीए सीधा पोखरा आई थी और साथी पोखरा के अंदर बाकायदा उसने मलाकात की थी सचिन से और उसके बाद वो वापस पाकिस्तान लोड के थी और इस बार फिर मई के अंदर वो वापस आई पोखरा और उसके बाद फिर पोखरा से बस पकड़ कर सचिन के साथ वो greater nooda तक पहुची है तो पहले क्यों आई पहले क्यों आखिर्कार हिंदुस्तान नहीं पहुची थी तो यह वो तमाम सवाल है उससे पूछे जा रहे हो इनके जवाब के आकर वो मार्च बहीने में हिंदुस्तान लादी की प्लानिक तवाप सबुर्णी की बारत निए और सीमारे साथ आप जुड कराई है तो आपको सुनाते हैं उस स्टेंग का हिस्सा है कि पुलिस जाच एजन्सी कल काट मांडू जाएंगी जिस मंदर में आपकी साधी हुई है क्या महां फोटो अगरा किजे थे जिन पंडीजी ने साधी कीपी कराई थी वह हैं आपकाई थी आपकी छुड़ जाच एजन आपकी मलाम पन्डीजी और ऑनकी आपकी सुनादे बीच है की मादे घ्या हुआ तो देखिए TV9 के स्टिंग में सीमा का कबूल नामा पती गुलाम हैदर का कोई भाई नहीं है ये सीमा ने का है गुलाम हैदर का एक सोतेला भाई है तो सीमा कई बाते बता रही है अपने पती के बारे में भी उन्होंने बताया है जब उसके बारे में सवाल पूछा गया गुलाम हैदर जो की सीमा का पती है क्या उसका कोई भाई है तो सीमा ने इंकार किया कि नहीं कोई जो बख्याद कर शुचक कर लुछया? तो बच्चे दॉपके थाद ना? तो बच्चे कैसे थी? तो भारू महपीश कांशाद वापस करें तो आपस यही परले कर असके दुछक दूकल को भीकिशत ना? ना रुटक दुछक किवाद सकत्थ हुआई TV9 के स्टिंग ऑपरेशन में बोली सीमा मुझे डर है कि हम अलग हो सकते हैं सचिन को छोड़का जाना अब मुम्किन नहीं है अब मुझे बारत में ही रहना है पाकिस्तान नहीं जाना है सीमा कहती है कि मुझे डर है कि मैं सचिन से अलग ना हो जाओं अलग हो सकते हैं हम और अब सचिन को छोड़का जाने का कोई सवाली नहीं उठता है TV9 के पास लगातार सीमा से जुड़े एक्स्क्लूजिव दस्तावेज भी है जानकारियां भी है जो लगातार हम आपको दे रहे हैं मेरे साथ मेरे सायोगी विवेक भी जुड़ेव हैं जो की ATS दफ्तर के बाहर से हमार साथ जुड़ेव हैं विवेक कई ऐसी बाते हैं जिससे पलट गई है सीमा मसलन अपने पती के भाई होने की बात के बारे में वो कह रही है कि सगा भाई नहीं है बलकि सौतेला भाई है अंग्रेजी बोलने की बात जो है संडे हास्पत लगती है सीमा से जुड़ी भी क्या जो लोग आरोप लगा रहे हैं सीमा के उपर की सीमा एक पाकिस्तानी एजेंट है पाकिस्तानी जासूस है क्या ये शक अब गहराता जा रहा है ATS का सीमा जिस तरीके से सवालों के गोल मोल जवाब दे रही है देखे बात कीज़े तो ATS की जाच का जारा है इस मामले में बढ़ता चला जा रहा है और शक का जारा है क्योंकि जिस तरह से सीमा ने पहले कहा था कि वो पांचवी पास है तो जिस तरह से उसने इंग्लिश बोल ली तो उससे कहिना कई संदे है और बड़ा उसके अलावा उसके पास तो डोकुमेंट्स मिले वो संदे के एक बड़ी वज़ा है उसके साथ ही पाकिस्तान से नेपाल और नेपाल से हिंदूस्तान में आ जाना यानि कि अगर पांच वी पास है तो उसे पूरे रूट की जानकारी किस तरह से थी और किस तरह से उसने टिक्टे जवापनी बुक कराई और यहां पर पहुँची तो कही ना कही या तो किसी ने साथ दिया या फिर सीमा जो है इस मामले में गुमरा करने में लगी हुई है तो साथ किस ने दिया वो भी नहीं बता पा रही है वो भी नाम लगातार बदले जा रही है तो इसी के चलते लगातार जो है जांच का दाइरा बढ़ता चला जा रहा है वो आप वाटसेप चाट से लेकर के वो डिट्राइब भी कर लिया गया है क्या उससे जुड़ा कोई खुलासा हुआ है कोई क्लू मिल पाया है जिसे की सीमा पर श्रक गहरा हो सके कि बिल्कुल देखिए जांच एजन्सियों के मताबिक सीमा ने अपने मोबाइल से जो चैट उसे सचीन से की थी इसके अलावा कुछ अन्य लोगों से भी उसे चैट की हुई है उस चैट को डिलीट किया है डिलीट करने के पीछे उसका क्या मक्सद था उसके बार में जब से पूछा गया तो कोई साफ जवाब सीमा ने नहीं दिया और वस फोन को फोरेंसिक जांच के लिए बेजा गया पूरा डेटा रिट्रीव कर लिया गया है लेकिन अभी तक ये खुलासा नहीं किया गया है कि आखिरकार वो चैट किस तरीके की थी क्या उस चैट के बाद सीमा पार प्रेम प्रसंग का नजर आ रहा है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादाबाद ने मामले की जांच के आदेश दे दिये पारे इंटेलिजेंस टीम को दी गई है और इसमें अभी तक इस तरह को कोई जानकारी नहीं में दे कि वो महिला कौन थी टीवी नाइन भारत वर्ष पर देखिए सीमा हैदर का नैशनल आइडेंटिटी कार्ड पुलिस को सीमा के आईसाई ऑपरेटिव होने का शक है सीमा के दो पासपोर्ट और उम्र का भी हेर फेर का पुलिस को शक है ये तमाम जानकारिया एटिएस की पूस्ताच के बाद सामने आई है एक पासपोर्ट में सीमा की उम्र सिर्फ 21 साल बताई गई है और आप देखिए कि तमाम इन्फोर्मेशन्स सीमा हैदर को लेकर आ रही है और उसके बाद एटिएस समेट तमाम केंदरी एजेंसिया और स्टेट एजेंसिस लगतार सीमा हैदर उसके पती सचिन और उसके पुता से पूस्ताच कर रही है और ये जानने की कोशिश कर रही है कि जितने साधारन इस लव स्टोडी को बताया जा रहा है क्या सिर्फ बात उतनी सी है या फिर जिस तरह का शक सीमा हैदर पर है कि वो एक स्पाई है, इस बात को पुखता करने की कोशिश, तमाम डॉकिमेंट्स, उस रूट को, उस पूरे प्लैन को वेरिफाई करने की कोशिश, जो पूरी कहानी सीमा के जर्ये अभी तक एजन्सी को बताए गया है, कल भी इस की ऑपरेटिव हो सकती है और इसी खबर पर जादा जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं हमारे सब वादाता जीतेंदर शर्मा जीतेंदर अभी तक की पूस्ताच में क्या कुछ निकल कर सामने आया है और जिस बात का शक है वो बात कितना पुक्ता होते हुए तमाम बाचीत में सामने आई है जो आज़ आफ किया ओर दो पासपोर्ट सीमा के पास से मिले हैं जिनके अलग अलग नंबर है कमी तक देखर दी आ है दो तक मुरादाबाद में भी एकाने अपने बेटे की जान बचाने की गोहार लगाई है यहां भी connection सीमा पार प्रेम प्रसंग का नज़र आ रहा है परिजनों का कहना है कि जूली पैसे की डिमांड कर रही है अजे की माने मदद की गुहार लगाई वहीं सस्पी मुरादबाद ने मामले की जाच के आदेश दे दिये ब्रेकिंग न्यूस यह है कि सीमा हैदर से यूपी अटियस की पूछताच में एक बड़ा खुलासा हुआ है सचिन से पहले भी भारत में कुछ लोगों से सीमा हैदर ने किया था संपर्क देखें बहुत बड़ी खबर है सूत्रों के हवाले से दिली न्सियार के लोगों से किया था संपर्क एटियस की पूछताच में हर सवाल नपातुला जवाब दे रही है सीमा तो देखिए एटियस की टीम पूछताच कर रही है सीमा से और अभी तक कई सवाल पूछे गए है लेकिन अलग-अलग सवालों के गोल मोल जवाब भी सीमा दे रही है एक और जो चौकाने वाला खुलासा हुआ है वो यह हुआ है पूछताच में कि सचिन से पहले भी इंडिया में कई लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा हैदर्स ने तो देखिए यूपी एटियस की पूछताच में यह बड़ी बात सामने आई है यूपी एटियस पूछताच कर रही अभी भी कई ऐसे सवाल है जिसके जवाब सीमा से लेना बाकी है और इसलिए इस पूछताच में एक चौकाने वाली बात सामने आई है कि सिर्फ सची नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी कुछ लोगों से संपर्क साधा था सीमा ने ये खुछ सीमा ने जवाब दिया है जब एटियस ने सवाल इस बारे में पूछा तो और एटियस की पूछताच में एक और बड़ा खुलासा हुआ है खुलासा ये कि बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सीमा से राज उगलवाना आसान नहीं है बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ती है सीमा सीमा का अंग्रेजी उच्छारण भी अच्छा है ये सूत्र बता रहे हैं सीमा के जवाबों से एटियस भी हैरान रह गई है तो देखिए एटियस पूछताच कर रही है और पूछताच में एक और चौखाने वाली बात सामने आई है कि सीमा बहुत अच्छे से अंग्रेजी पढ़ लेती है समझ लेती है और सीमा से कोई राज उगलवाना इतना आसान नहीं है क्योंकि बहुत ही सोच समझ के सीमा हर सवाल का जवाब दे रही है तो सीमा का अंग्रेजी ग्यान कितना है जिससे ATS हैरान है आपको बिग बॉल पर हम बताएंगे ATS पूछताथ में जो बड़े खुला से अभी तक हुएं जल्दी से आपको एक एक करके आपडेट्स हम दे देते हैं सचिन से पहले भी बताया जा रहा है कि जब सवाल पूछा गया सीमा से कि क्या भारत में किसी से आपने कॉन्टाक किया तो सीमा ने कहा कि हाँ कुछ लोगों से संपर्क किया था ये सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर है जिसमें जानकारी ये है कि दिली NCR में रहने वाले लोगों से पहले कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में जो बड़े खुलासे हुए है वो हम आपको बता रहे हैं जिसमें एक बड़ी बात ये कि सचिन से पहले भी भारत में सीमा ने किया था संपर्क यानि कुछ लोगों से कॉन्टाक की कोशिश की थी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉन्टाक किया था सीमा ने एटीस पूछताच में ये बड़ा खुलासा हुआ है एक और जो जानकारी है वो ये कि सीमा ने हर सवाल का नपातुला जवाब दिया है यानि कि बहुत सोच समझ करके गोल मोल नपातुला जवाब दे रही है हर सवाल का सीमा बेहत तेज दिमाग की है सीमा हैदर सोर्सिस के हवाले से ये बड़ी बाते सामने आई है साथ ही एक और जानकारी है कि सीमा से कोई भी राज उगलवाना इतना आसान काम नहीं है क्योंकि हर सवाल का नपातुला जवाब देना सीमा जानती है सीमा ने पूश्टाच के दौरान फराटेदार अंग्रेजी पढ़ी है ये बेहत चौकाने वाली बात है क्योंकि सीमा इससे पहले कह रही थी कि मुझे अंग्रेजी पढ़ना नहीं आता है सीमा के अंग्रेजी उचारण से ATS भी हैरान है तो देखिए अभी तक कि पूश्टाच में ये चौकाने वाले खुलासे हुए है सूत्रों के हमाले से बड़ी जानकारी मिल रही है और हमारे सहयोगी जितेंद्र इस पूरी खबर पर लगातार नजर बनाया मैं सीधे उनका रुकरत है जितेंद्र क्या क्या खुलासे हुए है चौकाने वाली कई बाते सामने आई है सीमा से जब ATS ने सवाल पूछा तो कि सीमा ने सचिन ही नहीं बलकि भारत में इससे पहले भी दिली NCR में रहने वाले लोगों से कॉंटाक करने की कोशिश की थी और साथ ही अंग्रेजी फराटेदार पढ़ लेती है सीमा ये तो अभी तक किसी को पता ही नहीं था क्योंकि सीमा खुद इससे इंकार कर रही थी जो बिल्कुल देखिए सीमा सचिन और सचिन के पिता से कल तकरीब आट घंटे तक ATS ने पूछताच की आज फिर उनसे पढ़ाए गए और साथ जानने की कोशिश की गई कि आखिरार वो किस तरीके से हिंदुस्तान पहुची थी तो उसके बयान कल दर्च किया गए एक बार फिर से उसको आज क्रोस्ट चेक किया जा रहे हैं उसके बयान फिर से दर्च किया रहे साथ ही उसने पूछताच की दौरान ये भी बताई कि इससे पहले वो इंदुस्तान के अंदर कई अन्य लोगों के संपर्क में थी जो कि दिली एंसियार के रहने वाले हैं अब ये कौन लोग है उनकी डिटेल उससे पूछताच के दौरान पता की जा रही है ताकि उन लोगों से भी आगे इंटरोगेशन किया जा सके और जाना जासे कि आखिरकार की सिलसले में सीमा इंसे लगातार संपर्क में थी इसके अलावा सीमा का जो फोन था जो सीमा ने तोड़कर बॉडर के पास फैका था उस फोन की भी डिटेल पुलिस के पास आ गई है और उस डिटेल जो चैट सीमा ने डिलीट की थी वो चैट डिटेल भी ATS के पास मौझूद है और उनको भी सामने रखकर सीमा से पूछताच की जा रही है जी ठीक है जी तेंदर हमारे साथ देखिए ATS दफ्तर से विवेक हमारे से योगी भी जुडगे उनका भी रुक करते हैं विवेक जिस तरीके के सवाल पूछे गए सीमा से और सीमा ने हर सवाल का जो नपातुला जवाब दिया है कई चौकाने वाले खुलासे भूए हैं क्या ATS क अब और संदे हो गया है सीमा पर आगे भी पूछताच होगी क्या अपडेट है को दिखाए गए हैं तो यानि कि जहां जहां पुलिस को सद्दे हो रहा है उसके अधार पर लगातार सीमा से पूछताच की जा रही है और साथ ही सीमा से यह भी बात जाने कोशिश की जा रही है कि आकिर कार